Good morning, good afternoon, good evening, good night, जब भी आप देख रहे हैं इस वीडियो को। तो आज बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, मज़ेदार टॉपिक है और मज़ेदार तरीके से हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है, चैप्टर को। चलिए, तो सबसे पहले कुछ बेसिक बातें क्लियर कर लें, जस्ट अ सेकेंड, सॉरी। चलिए, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं the mines C R E C H E creche R U L S rules 1966। The mine creche rule 1966, इसको हम लोग आज स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करने के साथ ही साथ पूरा पढ़ते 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 ख़त्म करेंगे। यानी एक महामैराथन वीडियो आप कह सकते हैं द Mines Creche Rule 1966 का स्टार्ट से लेकर के एंड तक हम लोग पूरा इसी में देखने वाले हैं, ठीक है। चलिए, तो पहला क्वेश्चन ये आता है कि क्या 1966 से पहले कभी Mines Creche Rule भारत में बनाया गया था या भारत में एप्लीकेबल था? तो जी बिल्कुल था। इसी से इससे पहले द Mines Creche Rule 1959 चला करता था और ये वाला एक लंबा टाइम तक चला था, लेकिन इसका चूँकि लंबा टाइम तक नहीं, बहुत कम टाइम तक चला था, लेकिन इसमें कुछ तकनीकी बहुत सारा दिक्कत था जिसको फिर से इसको सुधारा गया Mines Creche Rule को, और फिर फाइनली 1966 में लॉन्च किया गया। ये वाला कहाँ देखने को मिलता है, इसका प्रमाण कहाँ है? तो रूल नंबर 14, रूल नंबर 14 जब आप पढ़िएगा तो उसमें क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि द Mines Creche Rule 1959 जो है वो उसको हटा दिया गया, निरस्त कर दिया गया और 1966 को लागू कर दिया गया, ठीक है। तो ये चीज़ लिखा हुआ है रूल नंबर 14 में। तो 1959 में पहली बार बना गया था Mines Creche Rule 1966। तो सवाल ये है कि सबसे पहला सवाल है कि आखिर क्रैच होता क्या है मेरे भाई, क्रैच होता क्या है, पहले इसको हम लोग समझेंगे तब हम लोग धीरे-धीरे आगे बढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग क्रैच समझने के लिए आपके सामने कोई ब्राउज़र ओपन करते हैं। यहाँ पे हम लोग सर्च करते हैं क्रैच। चलिए एक बार हम लोग आपके सामने सर्च करके क्रैच का एक बार इमेज देखते हैं कि आखिर क्रैच होता क्या है। तो अब यहाँ पे जो फोटोज़ आप देख रहे होंगे इसको थोड़ा गौर से देखिए, आपको दिखाई देगा कि छोटे-छोटे बच्चे बैठे हुए हैं, छोटे बच्चे कोई चीज़ से खेल रहे हैं और उनको कोई इंस्ट्रक्टर है जो सिखा रहा है, कुछ बता रहा है। यानी एक तरह से कहा जाए तो फन एंड लर्न वाले जो स्कूल्स होते हैं, प्ले स्कूल जिसको कहते हैं, तो प्ले स्कूल जैसा ही कुछ ढांचा होता है क्रैच का। क्रैच को हिंदी में कहते हैं शिशु गृह, लेकिन क्रैच का मतलब सिर्फ गृह, शिशु गृह नहीं होता है, बल्कि क्रैच बहुत सारा अलग-अलग चीज़ के लिए होता है। एक तो चाइल्ड के लिए होता है, एक होता है जो पेट होते हैं, बहुत सारे पेट जैसे जो, अ, वीआईपी लोग होते हैं वो जानवर रखते हैं, पेट रखते हैं और उनको एक जगह से दूसरे जगह जाना होता है, तो उस कंडीशन में वो पेट को लेके एक जगह दूसरे जगह नहीं जा सकते। तो कुछ क्रैच होते हैं जिसमें वो जमा कर देते हैं पेट को, कुछ उनका खर्चा पानी लगता है और फिर जब वो वापस आते हैं तो उनको पेट का देखभाल करने वाला रहता है और फिर लास्ट में वो ले जाते हैं। तो बिल्कुल इसी तरह से चिल्ड्रेन का भी अलग से क्रैच बनाया जाता है। चिल्ड्रेन का क्रैच में बहुत प्ले स्कूल टाइप का आप माहौल कह सकते हैं। आप यहाँ पे फोटो देखते जाइए, सभी का सभी क्रैच का फोटो है जो आप देख रहे हैं, जिसमें देखिएगा दो इंस्ट्रक्टर है, टीचर टाइप की हैं जो पढ़ा रही हैं, ए बी सी डी सब के बारे में बता रही हैं। प्ले वाला बहुत सारा मटेरियल है जिससे सीख रहे हैं बच्चे। कुछ यहाँ पे हैं जो खेल रहे हैं, गाड़ी घोड़ा है ना, कुछ यहाँ पे देखिए बच्चे दिख रहे होंगे आपको। तो ये सब देख के आपको मोटा मोटी आइडिया लग गया होगा कि भाई साहब क्रैच है क्या, क्रैच क्या है, ये सब फोटो देख के मोटा मोटी आपको आइडिया लग गया होगा। चलिए अब हम लोग फिर से आते हैं इसी पे। तो आखिर सवाल ये है कि क्रैच बनाया क्यों जाता है। कैच को, क्रैच को हम हिंदी में कहते हैं शिशु गृह, मतलब बच्चा लोग का घर। शिशु किसको कहते हैं? तो टेक्निकल डिफिनेशन के हिसाब से जो क्रैच रूल बनाया गया है वो बनाया गया है कोई अगर वोमेन, वोमेन का मतलब महिला, अगर कोई महिला किसी माइंस में काम करती है, चाहे वो कोल का माइंस हो, चाहे वो अदर किसी चीज़ का माइंस हो, अदर माइंस में मेटल, ऑयल और बहुत सारा चीज़ है, सब इंक्लूड हो जाता है। तो चाहे वो कोल का माइंस हो, चाहे वो अदर का माइंस हो, कोई भी माइंस हो, अगर महिला काम करती है, कब भैया? बारह महीना में कभी भी, बारह महीना में कभी भी अगर आपके माइंस में महिला काम करती है, दिन हो, दोपहर हो, रात हो, शाम हो, सुबह हो, कभी भी काम करता है। रात में महिला काम कर सकती है जी, बिल्कुल कर सकती है। आ, कुछ उसमें छूट दिया गया है और अभी माइंस एक्ट का कुछ प्रावधान को लेकर बाईलॉज भी बनाया गया, उस पर मैं आऊँगा बाद में, फिलहाल भी इस पे आते हैं। तो कोई भी महिला अगर काम करती है बारह महीना में कभी भी, और महिला का छोटा बच्चा है, छोटा बच्चा मतलब छः साल से कम उम्र का बच्चा, अगर महिला का छः साल से कम उम्र का बच्चा है तो उस कंडीशन में वो क्रैच का यानी शिशु गृह का शरण ले सकता है। अभी देखो महिला है, छः साल का छोटा बच्चा है, पाँच साल चार साल का बच्चा है। अब चार साल का बच्चा को महिला घर पे छोड़ के तो जा नहीं सकती है भाई, महिला है बच्चा को लेके जाएगी। अब ड्यूटी जा रही है, माइंस में नौकरी करना है उसको, तो महिला माइंस में बच्चा को तो लेके नहीं जा सकती। माइंस का एनवायरनमेंट कितना डेंजरस है आप खुद ही समझ सकते हैं, या अगर बच्चा साथ में रहेगा तो तंग करेगा, है ना। तो इसीलिए बच्चा को एक शिशु गृह यानी कि माइंस के ही सरफेस पे एक ठो छोटा सा प्ले स्कूल टाइप का रहता है, जिसमें बच्चा का खेलने का, खाने का बच्चा के खेलने खाने का बहुत सारा सामान रहता है, है ना, सोने का, नहाने धोने का सब सामान रहता है बच्चा का। तो उसमें महिला बच्चा को छोड़ देती है और वहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्टर रहते हैं, कुछ दाया जिसको हम लोग कहते हैं, जिसको नर्सरी नर्सिंग होम, नर्सिंग होम वाला कहते हैं, ठीक है, नर्सरी मदर कहते हैं उसको। तो वो दाया जो है वो बच्चा का ध्यान रखती है, ए बी सी डी सिखाती है, पढ़ाती लिखाती है, है ना, खाना वाना खिलाती है, ध्यान रखती है। फिर महिला जब वापस ड्यूटी आ ऑफ करके जब जाती है घर तो अपना बच्चा को लेके चली जाती है। तो क्रैच बिल्कुल यही चीज़ है, शिशु गृह बिल्कुल यही चीज़ है। शिशु गृह क्रैच कहाँ बनाना कंपलसरी है? जहाँ महिला काम करती है, बारह महीना में कभी भी जॉब कर रही है, उस कंडीशन में उस जगह पे क्रैच बनाना जरूरी है। अगर उस महिला का छः साल से कम उम्र का बच्चा है तो। अगर किसी माइंस में महिला काम नहीं कर रही है तो और उसका छोटा बच्चा नहीं है, छः साल से कम उम्र का छोटा बच्चा नहीं है, तो कोई ज़रूरी नहीं है क्रैच बनाने का, ठीक है। क्या अगर कोई पुरुष काम कर रहा है माइंस में और उसका छः साल से छोटा बच्चा है तो क्या उसके लिए क्रैच बनाया जाएगा? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। पुरुष का क्रैच से कोई संबंध नहीं है, महिला का क्रैच से संबंध है। यानी महिला अगर है और महिला का छः साल से छोटा बच्चा है तभी क्रैच रूल एप्लीकेबल होगा उस जगह पे। अगर कोई आदमी है जो काम कर रहा है, भले उसकी वाइफ नहीं है, लेकिन उस जगह पे क्रैच रूल फॉलो नहीं होता है, ठीक है। चलिए अब कुछ बेसिक चीज़ों को हम समझते हैं और आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे हौले हौले। तो अभी हम पढ़ा रहे थे द Mines Creche रूल्स 1966। इसमें अभी तक आपने क्या सीखा? अभी तक आपने सीखा कि 1959 में एक बार बनाया जा चुका था, लेकिन इसमें कुछ गड़बड़ी था जिसके कारण उसका अमेंडमेंट किया गया और इसको फिर से 1966 में बनाया गया। क्रैच क्या होता है ये आपको समझा दिए। क्रैच मतलब एक बच्चा को रहने का घर, घर होता है। कितना साल से छोटा बच्चा के लिए बनाया जाता है क्रैच? छह साल से कम उम्र के बच्चों के लिए बनाया जाता है। छह साल से कम उम्र के बच्चों के लिए क्रैच बनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक आई होप आपका क्लियर हो गया होगा, मेंशन क्लियर हो गया होगा। छह साल से कम उम्र का जो बच्चा होता है उसके लिए क्रैच बनाया जाता है। दिमाग में बैठा लीजिए, छह साल से कम उम्र का बच्चा होता है उसके लिए क्रैच बनाया जाता है। छह साल, छह साल से ऊपर हो गया, क्रैच रूल उसके लिए एप्लीकेबल, एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। अभी आता है पब्लिकेशन डेट। पब्लिकेशन डेट तो Mines Creche रूल को कब पब्लिश किया गया था? तो याद रखिएगा एक अप्रैल 1966, जो अभी हम लोग फिलहाल पढ़ रहे हैं, 1 अप्रैल 1966 को द माइन क्रैच रूल को अप्लाई किया गया था, एप्लीकेबल यानी नोटिफाई किया गया था, पब्लिकेशन किया गया था, ठीक है। ये कहाँ लागू है भैया? कहाँ लागू है?
तो जहां जहां माइंस एक्ट 1952 लागू है वहां वहां Mines Creche Rule लागू है। कहाँ लागू है? तो ऑब्वियसली पहला सवाल आएगा, जहां महिला काम करती है, छह साल से कम उम्र का बच्चा हो, तो कहाँ लागू है? कोयला वाला माइंस में, मेटल वाला माइंस में है, कहाँ पे लागू है? तो जहां भी माइंस एक्ट 1952 लागू है वहां वहां the Mines Creche Rule 1966 लागू है। जहां जहां माइंस एक्ट 1952 लागू है वहां वहां Mines Creche Rule 1966 लागू है। यहां तक आपका क्लियर हो गया, यहां तक आपका क्लियर हो गया। चलिए अब हम लोग एक बार इसको पोस्टमार्टम करते हैं और फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो the mine creche rule में आप पढ़ेंगे कि क्रैच रूल कब बनाया जाता है, कौन-कौन सा सिचुएशन है जिसमें उसमें छूट दिया जा सकता है, है ना, क्रैच रूल में क्या-क्या होता है, क्या कौन-कौन पर्सन कितना क्वालिफाइड होना चाहिए, है ना, मेडिकल एग्जामिनेशन, लंफन, सब। तो टोटल रूल का संख्या का बात करें इसमें, ठीक है, तो आपका पहला नंबर से स्टार्ट होता है रूल, ठीक है, और लास्ट जो रूल है वो आपका 14, एक बार कंफर्म कर लेता हूँ, 14 टोटल इसमें 14 रूल है। तो Mines Creche Rule में टोटल 14 रूल है। टोटल कितना रूल है? 14 रूल है। टोटल 14 रूल है, टोटल 14 रूल है, याद रखिएगा। The Mines Creche Rule 1966 में टोटल कितने रूल्स है सर? टोटल 4 रूल है। एक बार मैं देख लेता हूँ, अब सब ऑन है ना, कहीं पोपट तो नहीं हो गया। चलिए, रिकॉर्डिंग ऑन है, स्क्रीन सब सही है, वॉइस मेरा सही आ रहा होगा, लैग नहीं कर रहा होगा, और ग्राफिक ठीक है। चलिए, तो टोटल 14 रूल है सर, याद रखिएगा, टोटल 14 रूल है, ठीक है। इसमें कुछ आते हैं फॉर्म्स, कुछ आते हैं शेड्यूल, ठीक है, शेड्यूल का स्पेलिंग शायद यही होगा। चलिए, कुछ आते हैं फॉर्म्स, किसमें आ, कुछ आते हैं शेड्यूल। तो याद रखिएगा the mine creche rule 1966 में अगर हम फॉर्म की बात करें, the Mines Creche Rule 1966 में अगर हम फॉर्म की बात करें तो इसमें एक सेकेंड, टोटल जो फॉर्म है वो 3 है। टोटल फॉर्म कौन कौन सा है? 3 है। Form A, form B and form C. Creche rule का अलग फॉर्म है, माइंस एक्ट रूल वाला जो आप पढ़ रहे हैं वो एक अलग फॉर्म है। तो कभी भी आपसे अगर फॉर्म ए पूछा जाता है तो बगल में जरूर लिख देगा according to Mines Creche Rule 1966। ये लिखे बिना सवाल नहीं करेगा क्रैच रूल का। तो याद रखिएगा क्रैच रूल में 3 ठो फॉर्म है, क्रैच रूल में 3 ठो फॉर्म है, form A, form B, form C, form A, form B, form C, form A, form B, form C. चलिए अब आते हैं शेड्यूल में। शेड्यूल में टोटल 4 शेड्यूल है, schedule 1, schedule 2, schedule 3 and schedule 4। Schedule 1, schedule 2, schedule 3 and schedule 4। तो टोटल 4 शेड्यूल है। तो आपको पढ़ना क्या क्या है हम आपको समझाते हैं फटाफट।
एक बार दिमाग में बैठाइए, द Mines Creche Rule 1966 कहाँ पे अप्लाईकेबल होता है? तो जहाँ पर भी माइंस एक्ट 1952 एप्लीकेबल होता है भैया, वहीं पे Mines Creche Rule 1962 applicable होता है। कितना साल से छोटा बच्चा के लिए एप्लीकेबल होता है? तो छः साल से छोटा बच्चा के लिए एप्लीकेबल होता है। कहाँ पे एप्लीकेबल होता है? तो वोमेन जहाँ पे काम करती है, जिस माइंस में बारह महीना में कभी भी काम कर रही है और छः साल से छोटा बच्चा, दोनों कंडीशन एप्लीकेबल होता है, उस जगह पे Mines Creche Rule 1966 बनाया जाता है। ठीक है, इसमें टोटल कितना रूल है भैया? तो टोटल चौदह ठो रूल है इसमें। फॉर्म कितना है? तो तीन ठो फॉर्म है, A form, B form, C form. Schedule कितना है? तो चार ठो शेड्यूल है, एक दो तीन चार। यहाँ तक आपका क्लियर हो गया। ऊपर ऊपर से पूरा आप Mines Creche Rule का एक ओवरऑल आइडिया ले लिए हैं। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, एक एक करके सब रूल को समझते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं rule number one, zero one. Rule number one में सबसे पहला जो लिखा हुआ है वो है पब्लिकेशन डेट। तो पब्लिकेशन डेट फटाक से आप बताइएगा कब पब्लिक से पब्लिक किया गया था। अभी हम थोड़ा देर पहले आपको बताया था। चलिए ऑप्शन दे देते हैं, इसको हम क्वेश्चन नंबर वन डिक्लेयर करते हैं। ए बी सी डी चार ऑप्शन है। Mines Creche Rule 1966 इनमें से कौन से डेट को पब्लिक किया गया था? First July 1966, first April 1966, first अगस्त 1966 या फर्स्ट सितंबर 1966। फटाक से बताइएगा पब्लिकेशन डेट क्या है। एक जुलाई 1966, एक अप्रैल 1966, एक अगस्त 1966 या एक सितंबर 1966। कमेंट सेक्शन में बताइएगा, फटाक से चैट में बताइएगा। Rule number one publication date कब है, मतलब रूल नंबर वन कह रहे हैं, sorry, the Mines Creche Rule 1966 का पब्लिकेशन डेट कौन सा है? अभी हम थोड़ा देर पहले बताए थे, आपका मेमोरी चेक कर रहे हैं, बादाम खाते हैं कि नहीं। चलिए बताइएगा। इसका आंसर हो जाएगा एक अप्रैल 1966। जी बिल्कुल, एक अप्रैल 1966 को ये पब्लिकेशन किया गया था। ठीक है, कहाँ कहाँ फॉलो होता है ये? माइंस एक्ट जहाँ जहाँ फॉलो होता है 1952, उसी जगह पे ये फॉलो होता है। तो रूल नंबर वन में बस इतना ही लिखा है। रूल नंबर वन आपका पूरी तरह से कंप्लीट होता है। पब्लिकेशन डेट एक अप्रैल 1966, जहां माइंस एक्ट 1952 लागू है, वहीं द Mines Creche Rule 1966 लागू है। अब आते हैं रूल नंबर दूसरा पे। तो रूल नंबर टू, तो रूल नंबर टू में क्या है? डेफिनेशन है। डेफिनेशन में आपको कितना डेफिनेशन याद करना है? मात्र तीन, मात्र तीन। सबसे पहला डेफिनेशन है कंपिटेंट, स्पेलिंग पे मत जाइएगा, भावनाओं पे जाइएगा, अथॉरिटी। कंपिटेंट अथॉरिटी मेरा पहला डेफिनेशन हो जाएगा। दूसरा है क्रैच का परिभाषा, क्रैच के बारे में हल्का कुछ डिस्क्रिप्शन है। और तीसरा हो जाएगा मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज।
ये तीन टर्मोलॉजी से आपको रूबरू होना पड़ेगा अगर आप Mines Creche Rule 1966 को अच्छी तरीके से समझना चाहते हैं तो ये तीन चीज से आपको रूबरू होना पड़ेगा। सबसे पहले चलिए हम लोग आते हैं कंपिटेंट अथॉरिटी के बारे में कि आखिर कंपिटेंट अथॉरिटी होता क्या है, समझते हैं। तो कंपिटेंट अथॉरिटी अगर हम कोल माइंस का बात करें तो अलग हो जाएगा, अगर हम मेटल माइंस का बात करें, या मेटल कह रहे हैं सॉरी, यहाँ पे अदर शब्द का इस्तेमाल किया, अदर में सब आ जाएगा, ठीक है, अदर माइंस का बात करें तो अलग हो जाएगा। कोल माइंस का बात करेंगे तो अलग हो जाएगा, मेटल माइंस का बात करेंगे तो अलग हो जाएगा। कोल माइंस में कंपिटेंट अथॉरिटी कौन होता है पूछ सकता है सर, याद रखिएगा coal mines welfare commissioner, coal mines welfare commissioner, spelling पे मत जाइएगा again. Coal mines welfare commissioner जो है वो कोल माइंस में कंपिटेंट अथॉरिटी होता है। कौन होता है? कोल माइंस वेलफेयर ऑफिसर जो है वो कंपिटेंट अथॉरिटी होता है कोल माइंस के लिए Mines Creche Rule के हिसाब से। तो पूछा जा सकता है the Mines Creche Rule 1966 के हिसाब से इनमें से कौन कंपिटेंट अथॉरिटी होता है for coal mines, coal mines के लिए। चार ऑप्शन दे देगा, बेतुका बेतुका ऑप्शन में आपको टिक मारना है coal mines welfare officer, welfare commissioner, ठीक है। चलिए इसके बाद अगर अदर माइंस है तो अदर माइंस में चीफ इंस्पेक्टर भी हो सकता है, साथ ही साथ कोई ऐसा पर्सन जिसको चुना गया हो, जिसको इन काम के लिए, इस काम के लिए, इस काम के लिए चुना गया हो, ठीक है, जिसको इस काम के लिए चुना गया हो, तो याद रखिएगा कंपिटेंट अथॉरिटी कोल माइंस के लिए coal mine welfare of commissioner होता है। लेकिन अदर माइंस की बात करें तो सीआई भी हो सकता है, चीफ इंस्पेक्टर भी हो सकता है, या फिर कोई ऐसा आदमी जिसको इसी काम के लिए चुना गया है कि भैया एक काम करो तुम कंपिटेंट अथॉरिटी बन जाओ the Mines Creche Rule 1966 के हिसाब से, ठीक है। तो ये I hope यहाँ तक आपका क्लियर हो गया होगा रूल नंबर टू का ये जो पहला डेफिनेशन है। अब आते हैं दूसरा जो ऑलरेडी आप रूबरू हैं, वो है क्रैच। क्रैच के बारे में हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। तो क्रैच के बारे में हम आपको क्या बताएं, देखो क्रैच बेसिकली एक रूम होता है। क्या है? एक रूम होता है, कमरा होता है, जहां पे बहुत सारा सुविधा हो, ठीक है, बहुत सारा सुविधा हो बच्चा लोग का इस्तेमाल के लिए। कितना से? छः साल से कम, छः साल से कम के बच्चों के लिए, है ना, छः साल से कम के बच्चों के लिए क्रैच बनाया जाता है, जहां पे महिला नियोजित हो, जहां महिला नियोजित हो। तो ये हम आपको बता चुके हैं। क्या बताया थे? क्रेच एक तो कमरा होता है यार, जिस कमरा में बहुत सारा बच्चा लोग का खेलने वेलने का सामान रहता है, खाने पीने का सूतने का सामान रहता है, उसमें सब सुख सुविधा रहता है कि बच्चा रोए नहीं, बच्चा खेले खेले खेल के बिजी रहे, और छः साल से कम बच्चा, छोटा बच्चा के लिए हम रखते हैं जहाँ पे महिला काम करती है और महिला छः साल से कम छोटा बच्चा है उसके लिए हम क्रैच बनाते हैं। छः साल से बड़ा बच्चा है तो महिला संभाले, उसका पति संभाले। तो ये हो गया आपका दो डेफिनेशन जो आप आई होप क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं आगे। अब अगला जो डेफिनेशन था वो है medical officer in charge. Medical officer in charge को क्रैच रूल के हिसाब से हम qualified medical practitioner practitioner qualified medical practitioner भी हम मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज को कहेंगे। मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज क्या होता है sir? Medical officer in charge Creche rule 1966 के हिसाब से क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर होता है। कोई भी क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर है उसको पकड़ के आप मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज बना सकते हैं। तो वही हो जाएगा यहाँ पे, दोनों एक दूसरे का सिनोनिम कह सकते हैं इस जगह पे, ठीक है। चलो आई होप यहाँ तक आप समझ गए होंगे, तीनों डेफिनेशन आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है, तीनों डेफिनेशन क्लियर हो गया होगा। अभी हम आप क्या क्या बोला है आपके, अभी हम आपको रूल नंबर जीरो टू बताएं। रूल नंबर टू में क्या बताएं, सबसे पहले हम आपको एक डेफिनेशन बताएं कंपनसेशन कंपिटेंट अथॉरिटी का। कंपिटेंट अथॉरिटी में हम आपको बताएं कि कोयला का माइंस से तो अलग हो जाता है यार, कोयला का माइंस में जो कोल माइंस वेलफेयर ऑफिसर होता है वो हो जा, वेलफेयर कमिश्नर होता है, बार बार कमिश्नर याद रखना पड़ेगा। और अदर माइंस का अगर हम बात करें तो सीआई साहब भी हो सकते हैं या फिर कोई भी ऐसा आदमी जिसको इस काम के लिए चुना है उसको हम रख सकते हैं। ये तो हो गया था कंपिटेंट अथॉरिटी का डेफिनेशन। फिर हम लोग आते थे क्रैच। क्रैच के बारे में हम आपको बता ही दिए हैं, छः साल से कम का बच्चा रहेगा, महिला नियोजित रहेगी, है ना, उस जगह पे एक तो कमरा रहेगा जहाँ पे ये सब चीज़ सब सुख सुविधा रहेगा बच्चा खेलने का। फिर हम आपको बताएं क्या medical officer in charge, medical officer in charge के बारे में हम आपको क्या बताएं कि क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर, क्या क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर। चलिए यहाँ तक आई होप आपका क्लियर हो गया होगा। बार बार रिपीट कर रहे हैं ताकि आपका दिमाग में छप जाए, आप इरिटेट हो रहे होंगे हमको पता है, लेकिन अभी इरिटेट हो रहे हैं, बाद में जब अचानक से याद आएगा तो समझ में आएगा कि बार बार रिपीट करने से क्या फ़ायदा होता है। खैर चलिए हम लोग आते हैं आगे, यहाँ तक क्लियर हो गया है, आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं रूल नंबर तीन। रूल नंबर तीन में क्या है सर, बोला गया है कि कॉम्पिटेंट अथॉरिटी किसी माइंस को क्रैच बनाने के समय का छूट दे सकती है विथ टर्म्स एंड कंडीशन। यहाँ हम क्या करते हैं, यहाँ से हमको अपना जो खुद का नोट्स बनाया है कॉपी में उसको लेके चलना ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। थोड़ा राइटिंग को इग्नोर कीजिएगा।
ओके, यहाँ से हम कुछ पॉइंट समझाना चाहेंगे आपको, उसको समझने का कोशिश कीजिएगा। ठीक है, तो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी किसी माइंस को क्रैच बनाने का समय में छूट दे सकती है। मान लीजिए ऐसा है कि कोई माइंस बना भी नया नया, समझे, अब माइंस में वर्कर लोग का दिक्कत है या माइंस को थोड़ा घाटा हो रहा है या वो जगह चिन्हित नहीं कर पा रहा है, है ना, जहाँ पे क्रैच बनाने का ऐसा डिसीजन था उस जगह पे अभी फ़िलहाल माइनिंग वाइनिंग चल रहा है, उसको भरना है, तो उस सब बहुत सारा कंडीशन होता है। उस कंडीशन में कॉम्पिटेंट अथॉरिटी को कंप्लेन करेगा। कॉम्पिटेंट अथॉरिटी यहाँ पे कौन है? अगर कोल का माइंस है तो कोल माइंस वेलफेयर कमिश्नर, अगर अदर माइंस है तो सीआई साहब या जो आदमी को चुना गया है उसके सामने बताएगा माइंस का मैनेजर कि भैया ऐसा है कि यहाँ पे हम बनाना चाह रहे थे माइंस में क्रैच, लेकिन उस जगह पे अभी ये चल रहा है वो चल रहा है, कुछ काम चल रहा है, गड्ढा है, उसको भरना पड़ेगा इस वजह से। तो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी उसको कुछ समय का छूट दे सकता है कि एक काम करो भाई, तुमको हम दो साल का छूट दे रहे हैं, दो साल के अंदर ही बना लो, या छः महीना का छूट दे रहे हैं, छः महीना के अंदर ये बना लो। या फिर ऐसा भी कर सकता है कि बोले कि एक काम करो, तुम तो परमानेंट क्रैच बनाना चाहता है, ईटा सीमेंट गिट्टी मतलब ढलाई करके घर बनाना चाहता है, तुम एक काम करो अभी ढलाई करके मत बनाओ, अभी एक काम करो करकट का या टेम्प्रोरी कहीं पे सेटअप बना दो क्रैच का, ताकि बच्चा लोग जो अभी आ रहा है उसी जगह पे रह जाए, है ना, तो कुछ ऐसा टेम्प्रोरी ही बना दो, ठीक है। तो ये कुछ प्रोविज़न है क्रैच का लेके, ये यही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है भाषा में। अगर दो माइंस, हाँ पहला तो पॉइंट आप समझ गए होंगे, पहला पॉइंट यही है कि कॉम्पिटेंट अथॉरिटी किसी क्रैच में छूट दे सकता है कि अभी बनाओ, एक साल बाद बनाओ, छः महीना बाद बनाओ, टेम्प्रोरी सेटअप कर लो, परमानेंट हटा दो, ऐसा करके कुछ छूट दे सकता है। दूसरा क्या है कि मान लीजिए ऐसा है कि एक ठो माइंस है, है ना, एक ठो माइंस है, माइंस का नाम है पिंटू माइंस, ठीक है, और दूसरा माइंस का नाम है जिसका नाम है चिंटू माइंस। चलिए, तो पिंटू माइंस और चिंटू माइंस दोनों माइंस आजू बाजू में पड़ता है। अब पिंटू माइंस में भी मान लीजिए बीस ठो महिला काम कर रही है और चिंटू माइंस में भी मान लीजिए पंद्रह ठो महिला काम कर रही है। अब दोनों माइंस अलग अलग क्रैच बनाएगा तो दिक्कत है, है ना, खर्चा होगा। तो पिंटू और चिंटू दोस्ती कर लिया, पिंटू चिंटू वाला माइंस हुआ, और दोनों माइंस का एगो कंबाइंड बनाना चाहता है कि भैया हम एगो कंबाइंड क्रैच बना दे जहाँ इस माइंस का भी महिला आके रहे, इस माइंस का भी महिला आके रहे, बीच में कहीं बना देगा जहाँ डिस्टेंस एकदम कम पड़े, चार कदम महिला उधर का चल ले, चार कदम महिला इधर का चल ले, और आके अपना बच्चा को यहाँ क्रैच में छोड़ दे। तो ऐसा कर सकती है जी, बिल्कुल कर सकती है। इसके लिए कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से परमिशन लेना पड़ेगा। अगर कॉम्पिटेंट अथॉरिटी अलाउ करती है तो दो ठो माइंस मिला करके संयुक्त क्रैच भी बना सकती है, दो ठो माइंस मिला करके संयुक्त क्रैच भी बना सकती है by the permission of competent authority. Competent authority कौन होता है? कोयला के लिए बात करें तो कोल माइंस वेलफेयर कमिश्नर होता है, और अदर माइंस के लिए बात करें तो सीआई या कोई पर्सन जिसको इसके लिए रखा गया वो होता है, ठीक है।
अभी मान के चलिए कि जो क्रैच होता है ए बी सी डी चार टाइप का होता है, चारों हम लोग बेसिकली प्रोडक्शन के बेसिस पे, अ, रखते हैं, ठीक है। प्रोडक्शन के बेसिस पे हम लोग, अ, माइंस का वर्कर, अ, वुमेन के बेसिस पे रखते हैं। इसको हम अच्छे से समझा देते हैं। नहीं चलो अभी आ, आ ही रहे हैं उस पर, उस पर आ ही रहे हैं, फिर एक बार मोटा मोटी आइडिया दे देते हैं। देखो क्रैच जो है ना वो चार टाइप का होता है, ए बी सी डी, ठीक है, ए बी सी डी चार टाइप का क्रैच होता है। ये डिपेंड करता है कि कितना महिला नियोजित है, है ना, नंबर ऑफ महिला नियोजित, इस पे डिपेंड करता है कि कौन सा टाइप का क्रैच, ए टाइप का है, बी टाइप का है, सी टाइप का है, डी टाइप का है, कौन सा टाइप का क्रैच है, ये नंबर ऑफ महिला नियोजित पर डिपेंड करता है। अभी मान लीजिए ऐसा है कि एक तो माइंस था जिस माइंस का नाम था पिंटू माइंस, ठीक है। अभी जो पिंटू माइंस है इस माइंस में बीस गो महिला हुआ करती थी, ठीक है, बीस गो महिला हुआ करती थी। अभी बीस गो महिला में से दस ठो महिला भाग गई, दस ठो महिला निकल गई, अब बच गई दस महिला। तो अब इसके हिसाब से क्या होगा, इसके हिसाब से अब बी टाइप से ए टाइप में कोल के लिए मान लेते हैं, मतलब उसका चेंज होगा, टाइप ऑफ जो क्रैच है वो चेंज होगा। तो चेंज तभी होगा, चेंज पे तभी गौर किया जाएगा जब लगातार तीन साल से ऐसा सिचुएशन स्थिति उपलब्ध हुआ है कि लगातार तीन साल से दस महिला काम कर रही है, बीस महिला हुआ करती थी वो भाग गया है। उस कंडीशन में जो क्वाल आपका कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है वो डिसाइड करेगा कि हाँ भैया इसमें छूट दिया जाना चाहिए कि नहीं दिया जाना चाहिए। उससे कम में अपने मन मुताबिक माइंस का कोई भी मैनेजर ऐसा नहीं करेगा कि पहले वो डी टाइप का बनाया था अब वो सी टाइप में कन्वर्ट कर दिया, ऐसा नहीं। पहले उसको कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से परमिशन लेना पड़ेगा तभी जाके करेगा। ये समझ रहे होंगे आई होप। पहले ज़्यादा महिला काम करती थी, फिर कुछ महिला भाग गई है। ऐसा अगर लगातार तीन साल से ऐसा हो रहा है कि एक डाटा पे अटका हुआ है दस बारह दस बारह, उस कंडीशन में कॉम्पिटेंट अथॉरिटीज़ पे विचार कर सकता है। अगर इससे कम समय है तो फिर माइंस मैनेजर का इस पे विचार नहीं किया जाएगा, जो बड़ा वाला बनाया है क्रैच उसी पे बनाया जा सकता है, ठीक है। तो बिल्कुल यही चीज़ लिखा हुआ है। अब एक बेसिक चीज़ को हम समझते हैं, ठीक है, एक बेसिक चीज़ को हम समझते हैं। ये टर्म है plinth area, P I N T H, plinth area. Plinth area क्या होता है? The area that lies within the outer to outer dimension of the wall of the building. इसको हम समझते हैं। पिंथ एरिया का मतलब क्या होता है? मतलब ऐसा है कि आपका जो क्रैच है उसका जो दीवार है वो ये वाला है जो हम साइड में घेर रहे हैं, ये क्या है? ये दीवार है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं पिंच एरिया। अब हम क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर एरिया को निकालेंगे, इसके अंदर वाला दीवार वाला एरिया को, दीवार के अंदर वाला एरिया को निकालेंगे, तो ये आपका क्या हो जाएगा, पिंच एरिया कहलाएगा। तो ये पिंच एरिया हर टाइप का टाइप का, हर टाइप का क्रैच के लिए अलग होता है। जैसे ए है, बी है, सी है, डी है। जिसमें ज़्यादा बच्चा रहेगा उसमें बड़ा रूम बनाना पड़ेगा, जिसमें कम बच्चा रहेगा उसमें छोटा रूम बनाना पड़ेगा। तो ये पिंच एरिया अलग अलग टाइप का जो क्रैच होता है उसके हिसाब से अलग अलग होता है। अब आते हैं भयंकर point of the day, rule number चार। रूल नंबर चार जो है वो very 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 very, जितना वेरी लगा सकते हो उतना इंपॉर्टेंट, ठीक है। रूल नंबर चार जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इतना समझ लीजिए, ठीक है। रूल नंबर चार में क्या दिया हुआ है? रूल नंबर चार में कुछ पॉइंट दिए हुए हैं। A standard of creche, a standard of creche. अब इसको समझिएगा नहीं तब तक आपको याद नहीं होगा, समझ लीजिएगा बहुत ही आसानी से याद हो जाएगा। शेड्यूल को रटने का कोशिश कीजिएगा तो थोड़ा सा आपको डिफिकल्टी हो सकता है, हम सिंपल भाषा में आपको समझाते हैं, समझ लीजिए। पहले तो जान लीजिए जो क्रैच होता है वो चार टाइप का होता है, ए टाइप का, बी टाइप का, सी टाइप का, डी टाइप का, ठीक है। समझिएगा, महिला कितना नियोजित है इस पर डिपेंड करता है, कितना महिला नियोजित है उस माइंस में इस पर डिपेंड करता है। अगर कम महिला है तो ए टाइप का रहेगा, अगर थोड़ा सा ज़्यादा महिला है तो बी टाइप का रहेगा, थोड़ा सा और ज़्यादा है तो सी टाइप का रहेगा, और ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा है तो डी टाइप का रहेगा। यहाँ तक समझ गए? मतलब सबसे कम महिला किसमें नियोजित रहेगा तो बनेगा ए टाइप का क्रैच, अगर सबसे कम महिला नियोजित है तब बनेगा। सबसे ज़्यादा महिला कब बनेगा? डी टाइप में बनेगा। अभी सोचिए सबसे ज़्यादा महिला नियोजित होगा तो बच्चा भी ज़्यादा होगा, ठीक। मतलब <clears throat> अगर महिला नियोजित कम है तो छोटा क्रैच बनाएंगे, अगर महिला नियोजित ज़्यादा है तो थोड़ा सा उससे बड़ा, और ज़्यादा है थोड़ा सा और उससे बड़ा, और ज़्यादा है तो सबसे बड़ा डी टाइप का बनता है। सबसे बड़ा क्या बनता है? डी टाइप का क्रैच का एरिया रहता है। यहाँ तक अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा तो आपको समझने में दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग आते हैं पॉइंट वा पे, रुक जाइए, ठीक, समझते हैं सिंपल भाषा में इसको। देखो यहाँ पे हम लिखते हैं टाइप्स ऑफ क्रैच, जैसा हम लिख रहे हैं वैसा लिखते जाइए, ठीक है, बहुत ही सिंपल भाषा में समझ में आ जाएगा। यहाँ पे लिखिएगा कोल माइंस, इधर लिखिएगा अदर माइंस, और यहाँ पे लिखिएगा plinth area, plinth area, maximum plinth area, ठीक है। अभी टाइप्स ऑफ क्रैच, इसको हम एक चार्ट बनाते हैं, राइटिंग पे मत जाना और थोड़ा सा मेरा ख़राब है तो उतना डिटेल पे आपको डाटा से मतलब होना चाहिए। चलिए ए टाइप का क्रैच ये रहा, बी टाइप का क्रैच ये रहा, सी टाइप का क्रैच ये रहा, डी टाइप का क्रैच ये रहा। तो अभी हम आपके सामने क्या लिखे हैं, अभी हम आपके सामने लिखे हैं ए टाइप का क्रैच, बी टाइप का क्रैच, सी टाइप का क्रैच, डी टाइप का क्रैच। चार टाइप का क्रैच होता है। कितना टाइप का होता है? चार टाइप का होता है। कोल माइंस के लिए महिला नियोजित का अलग डाटा है। ये क्या है, ये दोनों जो आप देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक, ये महिला नियोजित है, ये महिला नियोजित है मतलब वोमेन एम्प्लॉयड है, ठीक है, वोमेन एम्प्लॉयड है, कितना महिला उस माइंस में जॉब कर रही है, नौकरी कर रही है। ये कोल माइंस के लिए अलग डाटा है। अदर माइंस, अदर माइंस में सब आ जाता है सर, मेटल वाला भी आ जाता है, ऑयल वाला भी आ जाता है, सभी कुछ आ जाता है, जिसमें माइंस एक्ट आता है सब आ जाता है, कोल को छोड़ के। समझिएगा, यहाँ से अगर आप समझिएगा तो आपको बहुत ही आसानी से याद हो जाएगा। दस या लेस मतलब दस या दस से कम महिला अगर कोई कोल माइंस में नियोजित हो तो वहां पे जो क्रैच बनाया जाएगा वो ए टाइप का क्रैच बनाया जाएगा। क्या बोला मैंने? कोल माइंस है, दस या दस से कम महिला नियोजित है, वहां पे जो क्रैच बनाया जाएगा वो मेरा ए टाइप का क्रैच बनाया जाएगा, ठीक है। ग्यारह से लेकर के पचास तक, ग्यारह से लेकर के पचास तक अगर कोई महिला कोई कोल माइंस में नियोजित है तो वहां पे जो मेरा क्रैच बनाया जाएगा वो बी टाइप का बनाया जाएगा। क्या बोले? जहां पे ग्यारह से पचास, पहला वाला में क्या था, दस या दस से कम था, दस इसी में आ गया है। अब ग्यारह से पचास के बीच में अगर कोई महिला नियोजित है तो हम बी टाइप का क्रैच बनाएंगे, बी टाइप का क्रैच बनाएंगे कोल माइंस में। तीसरा हम बता रहे हैं, यहाँ पचास हो गया तो यहाँ आएगा अब इक्यावन, इक्यावन से एक सौ, अगर किसी माइंस में इक्यावन से एक सौ महिला नियोजित है, इक्यावन से एक सौ महिला नियोजित है तो वहां हम सी टाइप का क्रैच बनाएंगे। कोई कोल माइंस है जहां पे इक्यावन से सौ महिला के बीच में नियोजित है तो उस कंडीशन में हम सी टाइप का क्रैच बनाएंगे। यहां तक क्लियर है। और चौथा है मोर देन हंड्रेड, जैसे हम याद करा रहे हैं, करा करते जाइए, साथ ही साथ क्लियर हो जाएगा आपका। तो हमने आपको क्या बताया, महिला नियोजित के हिसाब से हम टाइप्स ऑफ क्रैच बनाते हैं। चार टाइप का क्रैच होता है, A B C D. A type का क्रैच अगर कोल माइंस में देखें तो कोल माइंस वाला पहले हम डाटा बता दे रहे हैं आपको। दस या दस से कम है तो ए टाइप का क्रैच बनेगा कोल माइंस में। कोई माइंस कोल माइंस है जिसमें ग्यारह से पचास के बीच महिला है तो बी टाइप का हो जाएगा। इक्यावन से सौ है तो सी टाइप का हो जाएगा। सौ से ज़्यादा है तो डी टाइप का हो जाएगा। ये तो हो गया कोल माइंस के लिए। अभी अदर माइंस के लिए जो डाटा है ये थोड़ा सा ज़्यादा है यहाँ पे, ठीक है, ये थोड़ा सा ज़्यादा है। यहाँ पे तीस या तीस से कम रहेगा अदर माइंस में, यानी कोल माइंस को छोड़ के कोई दूसरा माइंस में तीस या तीस से ज़्यादा महिला नियोजित है तो ए टाइप का क्रैच बनेगा। तीस या तीस से ज़्यादा महिला नियोजित है तो ए टाइप का क्रैच बनेगा। इसके बाद 31 से लेकर के 100 तक कोई महिला नियोजित है तो बी टाइप का क्रैच बनेगा। कोल माइंस को छोड़ के जितने भी माइंस होते हैं उसमें अगर 31 से 100 के बीच में महिला नियोजित है तो बी टाइप का क्रैच बनेगा। कौन सा टाइप का बनेगा? बी टाइप का क्रैच बनेगा। कौन सा टाइप का बनेगा? बी टाइप का क्रैच बनेगा। ठीक है, 101 से लेकर के 200 तक अगर महिला नियोजित है, 101 से लेकर के 200 तक अगर कोई अदर माइंस यानी कोल माइंस को छोड़ के कोई अदर माइंस में महिला नियोजित है तो सी टाइप का क्रैच बनेगा। कौन सा बनेगा? सी टाइप का बनेगा। और तीसरा लास्ट वाला जो पॉइंट है वो है 200 और मोर, 200 से ज़्यादा, 200 से ज़्यादा, 200 से मोर नहीं, मतलब 200 से ज़्यादा, मतलब 201, 202, 200 से ज़्यादा अगर रहेगा, 200 से ज़्यादा रहेगा तो डी टाइप का क्रैच बनाया जाएगा, कोई अदर माइंस है बना जाएगा। तो याद रखिएगा कोल माइंस हम बोल रहे हैं यहाँ पे, कोल माइंस है ऊपर में और अदर माइंस का अलग होगा। ठीक है, कोल माइंस में अलग होता है डाटा, अदर माइंस में अलग होगा। इसको आप दो तीन बार प्रैक्टिस कीजिएगा ना तो गारंटी दे रहे हैं आपका आराम से लिखा जाएगा। 10 या 10 से कम, 11 से 50, इक्यावन से 100, मोर देन 100। यहाँ पे 30 से शुरू करना, 30 या 30 से कम, 31 से 100, 101 से 200 और 200 से ज़्यादा। यहाँ पे आपको ट्रिक बता दे रहे हैं याद करने का, सिंपल। यहाँ पे देखिएगा 100 से ज़्यादा है, यहाँ 200 से ज़्यादा है, 100 से ज़्यादा 200 से ज़्यादा, 100 से ज़्यादा 200 से ज़्यादा, 100 से ज़्यादा 200 से ज़्यादा, 100 से ज़्यादा 200 से ज़्यादा। ऐसे आप याद कीजिएगा तो आपको याद हो जाएगा। लास्ट लास्ट तक पहुँचते पहुँचते आप एक बार मैच कर लीजिएगा कि यहाँ 100 से ज़्यादा आ रहा है, यहाँ 200 से ज़्यादा आ रहा है, अच्छा चलो मेरा डाटा सही है भैया, ऊपर वाला सब हम सही लिखे हैं। ठीक, यहाँ तक कोई समस्या कोई तकलीफ नहीं होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बढ़ते हैं और आगे। अब आते हैं प्लिंथ एरिया। प्लिंथ एरिया के बारे में हम आपको बताएं कि माइन बाउंड्री का जो एरिया होता है वही प्लिंथ एरिया होता है, मतलब क्रैच का बाउंड्री जो हो वो। अगर ए टाइप का क्रैच है तो उस कंडीशन में 27.5 मीटर स्क्वायर, साढ़े सत्ताईस मीटर स्क्वायर इसका हो जाएगा प्लिंथ एरिया, माने बाउंड्री हो जाएगा क्रैच का। दूसरा है बी टाइप का क्रैच है तो 90 मीटर स्क्वायर हो जाएगा प्लिंथ एरिया, 140 मीटर स्क्वायर हो जाएगा आपका सी टाइप में, और 325 मीटर स्क्वायर हो जाएगा डी टाइप। तो लास्ट वाला जो डाटा है इसको थोड़ा सा याद करना पड़ेगा, अब रटिएगा दो बार तीन बार दो बार तीन बार तो याद हो जाएगा। चलिए इसको फिर से एक बार हम रिकैप करा देते हैं फटाफट आप लोगों को। तो हमने आपको क्या बताया, हमने बताया कि स्टैंडर्ड ऑफ क्रैच जो है वो रूल नंबर 4 में दिया हुआ है, और यही वाला जो डाटा है ये शेड्यूल 1 में दिया हुआ है। किस में दिया हुआ है? शेड्यूल 1 में दिया हुआ है। शेड्यूल 1 जो क्रैच रूल का शेड्यूल 1 है उसमें क्या दिया हुआ है? स्टैंडर्ड फॉर क्रैच दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? स्टैंडर्ड फॉर क्रैच। और सेम चीज रूल नंबर 4 में दिया हुआ है। तो शेड्यूल 1 और रूल नंबर 4 जो है एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड, एक दूसरे का वही चीज़ है, सेम चीज़ है। ठीक है, इसमें रूल नंबर 4 में कुछ नियम भी जुड़ जाते हैं, जबकि शेड्यूल 1 में खाली ये वाला डाटा जो हम लिखे हैं ये शेड्यूल 1 में दिया हुआ है। तो क्या बताएं हम आपको, अभी हम बताएं कि टाइप 4 टाइप का क्रैच होता है, डिपेंड करता है महिला कितना नियोजित है।
अगर महिला नियोजन कोल माइंस का बात करें 10 या 10 से कम है तो ए टाइप का है, 11 से 50 है तो बी टाइप का क्रैच है, इक्यावन से 100 है तो सी टाइप का है, 100 से ज़्यादा है तो डी टाइप का है। तो यहाँ पे हम 100 से ज़्यादा बोले थे कि 100 से ज़्यादा कोल वाला में, मेटल वाला में, अदर वाला में हो जाएगा 200 से ज़्यादा, 100 से ज़्यादा 200 से ज़्यादा। तो फटाक से यहाँ बगल में 200 से ज़्यादा लिख देंगे ताकि अब हम गलती नहीं करें। अब ऊपर से शुरू करेंगे, अदर माइन से 30 या 30 से कम है तो ए टाइप का क्रैच, 31 से 100 है तो बी टाइप का क्रैच, आपका 101 से 200 है तो सी टाइप का क्रैच, और 200 से ज़्यादा तो लास्ट में हम लिखे ही थे, मिला लिए, डाटा सब सही है, एकदम कंफर्म हो गया, चलो मेरा डाटा सही है। नीचे में एक बताया था 100 से ज़्यादा, 200 से ज़्यादा सही है। अब आते हैं प्लिंथ एरिया की तरफ। तो प्लिंथ एरिया ए टाइप में साढ़े सत्ताईस मीटर स्क्वायर है, बी टाइप में आपका 90 मीटर स्क्वायर है, सी टाइप में 140 मीटर स्क्वायर है और डी टाइप में 325 मीटर स्क्वायर। ये डाटा आपको रटना पड़ेगा, इसका कोई उपाय नहीं है, ये आपको रटना पड़ेगा। तो I hope ये पूरा अच्छे से आपको समझ में आ गया हो कि यही से क्वेश्चन पूछता है और बहुत बार पूछता है यार। ऐसा नहीं है कि क्रैच रूल से एकदम क्वेश्चन नहीं पूछता। आजकल तो देखो पैटर्न ना थोड़ा चेंज हो रहा है, तो अभी जो आपका सिलेबस में है पूरा चार्ट लीजिए, अच्छा रहेगा। थोड़ा सा भी दिमाग लगाइएगा कि नहीं तो नहीं पूछा था, वो पूछा था, ये नहीं पूछा, कोई गारंटी नहीं है क्या पूछ सकता है, इसीलिए जो सिलेबस में है पूरा चार्ट लीजिए, अच्छा रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये वाला अगर आप चाहें तो नोट कर सकते हैं, बाकी जो क्लासेस कर रहे हैं उसको हम तो आ, अपना जो बनाया नोट्स है वो भेज देंगे, डोंट वरी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब आते हैं हम लोग रूल नंबर चार में। रूल नंबर चार हम बता ही रहे थे। रूल नंबर चार में आप क्या पढ़ें, a standard of creche. Standard of creche में आप schedule one, S C H E D U L E, schedule one, schedule one के बारे में भी पढ़ें। इसमें शेड्यूल वन का भी पॉइंट आ जाता है जिसमें टाइप्स ऑफ क्रैच आप पढ़ें, ठीक है। अब रूल नंबर चार में और भी कुछ कुछ पॉइंट है जो आपको याद रखना है। सबसे पहले बोला गया है फ्लोरिंग सेल बी सीमेंट और stone and ceiling shall not less than चार metre high from the floor. मतलब बोला गया है कि जो क्रैच बनाया जाएगा, क्या बनाया जाएगा, क्रैच बनाया जाएगा। क्रैच में जो फ्लोर होगा, मेरा फ्लोर जिसमें बैठ के बच्चा लोग घिसड़ेगा, बच्चा लोग लेटेगा, गंदा करेगा, मतलब बच्चा है तो भैया रेंगेगा, तो जो फ्लोर होगा ये सीमेंट का होना चाहिए, पूरा चिकना सीमेंट, या तो स्टोन का होना चाहिए, ठीक है। और इसका जो हाइट होगा ना, चिकना, इसको हम क्या कहेंगे, चिकना, चिकना हाइट। ये जो हाइट होगा दीवार, दीवार में, मतलब बगल में दीवार, घर में कैसे टाइल्स लगाते हैं, दीवार तक लगाते हैं, बाथरूम में दीवार तक टाइल्स लगाते हैं, वैसे दीवार तक थोड़ा हम सीमेंट उमेंट का पूरा पक्का रखेंगे और चिकना करके रखेंगे। इसका जो हाइट हो जाएगा हो जाएगा चार मीटर। कितना हो जाएगा, चार मीटर हो जाएगा, चार मीटर हाइट हो जाएगा इसका, ठीक है। तो फ्लोरिंग सेल बी सीमेंट और stone and ceiling shall not be less than four metre high from the floor. इसको हम लोग सेलिंग भी कहते हैं, ठीक है, सेलिंग भी कहते हैं। चार मीटर हाइट तक रहेगा, चार मीटर हाइट तक हम चिकना के रखेंगे, चार मीटर हाइट तक सीमेंट और स्टोन का बना के चिकना के रखेंगे, ठीक है। यहाँ तक समझ गए आप, आगे बढ़ते हैं। ओह, चार मीटर हाइट तक चिकना कर रखेंगे। चलिए दूसरा एक पॉइंट इसमें क्या है, इसमें बोला गया है दीवार का जो चूना पोताई होगा यानी लाइम वाश होगा वो कितना दिन पे होगा, छः महीना में एक बार, छः महीना में एक बार। तो कभी क्वेश्चन पूछेगा बताओ भैया जो क्रैच होता है उसमें चूना का पुताई या लाइम वाश कितना दिन पे होता है, तो छः महीना में एक बार होता है। कितना दिन पे होता है, छः महीना में एक बार पे होता है, छः महीना में एक बार होता है। इसके बाद जो आपका विंडो है, हैं, गेट है, फर्नीचर है, ठीक है, लकड़ी लकड़ा है, है ना, तो ये सब में क्या करते हैं हम वार्निशिंग करते हैं। वार्निशिंग, वार्निशिंग क्या होता है, उसमें पेंट चढ़ाते हैं, दिवाली में दरवाजा खिड़की में कैसे पेंट मारते हैं आप, ऐसे ही इसमें वार्निशिंग किया जाएगा। वार्निशिंग कितना इंटरवल पे किया जाएगा, तीन साल में एक बार, तीन साल में एक बार। चलिए एक बार मेरे साथ अब रटना शुरू कीजिए, तोता बनिए मेरे साथ। रूल नंबर चार में आपने पढ़ा स्टैंडर्ड ऑफ क्रैच, जिसमें शेड्यूल वन भी आ जाता है, ठीक है, यही चीज़ दिया हुआ है। टाइप्स ऑफ क्रैच के बारे में बताया गया उसमें। टाइप्स ऑफ क्रैच के बारे में आपने पढ़ा कि ए बी सी डी चार टाइप का होता है, कोल के लिए और मेटल के लिए, मतलब जहाँ भी महिला नियोजित है, ठीक है। बाकी डाटा को अच्छे से बताया। फिर कुछ पॉइंट था जैसे क्रैच का जो फ्लोर होता है चिकना करके रखते हैं कुछ हाइट तक, चार मीटर हाइट तक, कितना मीटर तक, चार मीटर तक। लाइम वाश करके रखते हैं, चूना पुतैया करते हैं छः महीना में एक बार, छः महीना में एक बार जो क्रैच रहेगा अंदर में बढ़िया से पोचाड़ा उचाड़ा करेंगे, कलर उलर कर देंगे। इसके बाद बोला गया है कि जो विंडो है, गेट है, फर्नीचर है, लकड़ी लकड़ा है, उसको हम वार्निशिंग करते हैं, मतलब पेंट मारते हैं, लकड़ी दरवाजा में पेंट मारते हैं तीन साल में एक बार। कितना दिन में, तीन साल में एक बार। यहाँ तक आई होप आपका क्लियर हो गया होगा। यहाँ तक अगर आपका क्लियर हो गया है तो आपका अच्छा खासा पोर्शन कवर हो गया है। कॉन्ग्रेचुलेसन एंड सेलिब्रेशन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं रूल नंबर पाँच। रूल नंबर पाँच में क्या है, provision of latrine, provision of latrine. अब ये बच्चा है, खाएगा तो खाएगा तो निकालेगा भी, है ना। अब बच्चा को तो आपको पता ही है क्या स्थिति होता है, कहीं भी छींची पोटी कर देगा, आपको साफ करना पड़ेगा। तो लेटरिन का प्रोविज़न होना चाहिए, जो भी क्रैच होता है उसमें प्रोविज़न ऑफ लेटरिन होना चाहिए। तो अब लेटरिन का संख्या आप समझ लीजिएगा, अगर ए टाइप, बी टाइप या सी टाइप, ए बी या सी टाइप है तो एक लेटरिन रहेगा। कितना रहेगा, एक लेटरिन रहेगा, है ना। और अगर डी टाइप, अगर डी टाइप है तो दो लेटरिन रहेगा। हमने आपको क्या बताया, A type, B type, C type का क्रैच है तो एक ठो लेटरिन बनाया जाएगा, है ना, ताकि बच्चा को सुसु पॉटी आएगा तो वहाँ ले जाके उससे करवा सकते हैं। और अगर डी टाइप का है तो दो ठो लेटरिन बनाएंगे। समझ गए आप? चलिए अभी इन्फेक्शियस डिजीज वाले स्टूडेंट, मान के चलिए कि अब बच्चा है भैया, महिला है, काम कर रही है माइंस में, उसमें से कुछ बच्चा है, बच्चा को कोई इन्फेक्शियस डिजीज है, कुछ ऐसा बीमारी हो जाता है जो फैलता, जैसे मान लीजिए सर्दी हो गया बच्चा को, तो सर्दी हो सकता है एक बच्चा से दूसरा बच्चा तक तो फैलेगा, और बच्चा बड़ा नाजुक होता है, उसका स्वास्थ्य का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। इसके लिए उसका मेडिकल एग्जामिनेशन भी हर महीने किया जाता है एक डॉक्टर के द्वारा, अब वो तो हम आगे पढ़ाएंगे ही, है ना, उसका रिकॉर्ड भी रखा जाता है। तो कोई इन्फेक्शियस बीमारी भगवान ना करे, बट किसी बच्चा को अगर हो जाता है तो उस कंडीशन में, है ना, उस कंडीशन में हम एक एक्स्ट्रा लैटरिन बना के रखते हैं। हम लोग रखते हैं, ऐसा नहीं कि बनाएंगे बच्चा को हो गया तो नहीं, हम लोग एक्स्ट्रा रखते हैं जो भी है, जैसे ए टाइप है, बी टाइप है, सी टाइप है, तो एक और लेटरिन हम रखे हैं नॉर्मली, और एक इन्फेक्शियस बच्चा के लिए हम अलग से डाल देंगे। अगर डी टाइप है तो दो लेटरिन है, एक इन्फेक्शियस बच्चा के लिए अलग से डाल देंगे, ठीक है। तो इन्फेक्शियस डिजीज वाला के लिए सब में एक लेटरिन एक्स्ट्रा हम बना के रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक I hope आपका क्लियर हो गया होगा यार। हम क्या बताएं, provision of latrine, A type, B type, C type का है तो वन लेटरिन बनाया जाएगा, डी टाइप का है तो दो लेटरिन बनाया जाएगा, और इन्फेक्शियस डिजीज वाला बच्चा के लिए एक तो एक्स्ट्रा लेटरिन हम हर टाइप में बना के रखते हैं, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे, अब बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन यहाँ पे मेरा क्वेश्चन दिमाग में आ रहा है कि मान लीजिए आपसे ये पूछे कि ए टाइप का क्रैच है, टोटल लेटरिन का संख्या कितना होगा, अब बताइए। तो आप बोलिएगा एक गलत हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा दो। ऐसा क्यों? क्योंकि एक लेटरिन तो आपका रहेगा नॉर्मल, और एक क्या रहेगा, एक्स्ट्रा लेटरिन रहेगा जो इन्फेक्शियस डिजीज वाला बच्चा के लिए रहेगा। इन्फेक्शियस डिजीज वाला बच्चा के लिए हम लोग एक्स्ट्रा एक ठो लेटरिन बना के रखते हैं, तो दो लेटरिन हो जाएगा उसमें। अगर हम आपसे पूछेंगे डी टाइप में बताइए कितना हो जाएगा, तो दो ठो, तो अगर टोटल बोलेंगे तो आपको आंसर देना होगा तीन, दो हो जाएगा उधर से और एक हो जाएगा एक्स्ट्रा। लेकिन अगर हम टोटल ना बोल करके खाली लेटरिन बोले कि लेटरिन का संख्या कितना होगा, तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, एक लेटरिन और दो लेटरिन बोलना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। रूल नंबर छः, रूल नंबर छः में क्या है, सब टाइप के बाथरूम में वॉशिंग एरिया रहेगा। अब बाथरूम क्या होता है, लेटरिन क्या होता है, ये तो हमको नहीं लगता समझाने की जरूरत है। लेटरिन मतलब जो सुबह सुबह आप लोग जाते हैं प्रेशर आने के बाद, तो उसको लेटरिन बोलते हैं। अब बाथरूम का मतलब मस्त शावर वावर खोल के नहाते हैं, कपड़ा लत्ता धोते हैं, उसको बाथरूम बोलते हैं। तो बाथरूम में बच्चा का नहाने के लिए एक अलग जगह रहेगा, ठीक है।
इसके बाद वॉशिंग एरिया रहेगा। वॉशिंग एरिया क्या होता है, जहाँ से बच्चा है कपड़ा गंदा करेगा, छीछी पोटी कर दिया तो उसको साफ करना है, तो वॉशिंग एरिया अलग से रहेगा। और सुखाने के लिए जो एरिया रहता है उसको हम लोग कहते हैं ड्राइंग एरिया, तो ये भी अलग से रहेगा, ठीक है। तो क्या बताएं हम, एक बाथरूम रहेगा, बाथरूम में आप बच्चा नहाता है, फिर बच्चा का कपड़ा धोना है, बच्चा का कपड़ा सुखाना है, तो ये सब का सब एरिया अलग अलग रहेगा। नहाने का अलग एरिया, वॉशिंग एरिया अलग, ड्राइंग एरिया अलग, ये सब जनरली रहता है, ठीक है। तो पॉइंट वाला इसमें क्या सवाल है, पॉइंट वाला सवाल है पंद्रह लीटर पर चिल्ड्रन पानी रहेगा। कहाँ, बाथरूम में। पूछेगा कि भैया बताओ बाथरूम में कितना पानी रखेंगे हम क्रैच में, एक क्रैच है उसमें बाथरूम में कितना पानी रखेंगे, तो पंद्रह लीटर पर चिल्ड्रन के हिसाब से रखेंगे। मतलब मान के चलिए कि दस ठो बच्चा आपका क्रैच में है, तो पंद्रह लीटर पर चिल्ड्रन, पर चिल्ड्रन है तो दस ठो है तो पंद्रह इंटू दस यानी कि डेढ़ सौ लीटर, डेढ़ सौ लीटर कम से कम पानी आपको रखना पड़ेगा बच्चा को नहलाने धुलाने के लिए। पंद्रह लीटर पानी हम क्यों रखते हैं, क्योंकि बच्चा है उसको नहलाएंगे धुलाएंगे तो खर्चा हो जाएगा, ठीक है। तो पानी हमको रखना पड़ेगा, बच्चा को साफ सुथरा भी रखना पड़ेगा। पोटी सीसी कर दी, सुसु कर दिया तो अब उसको क्या करेंगे, ऐसे थोड़ी रखेंगे, उसको नहाएंगे धुआएंगे, कपड़ा लत्ता भी रहता बच्चा का, उसको पहना देंगे। चलिए पंद्रह लीटर पर चिल्ड्रन के हिसाब से पानी रहेगा बाथरूम में। तो रूल नंबर सिक्स में बस इतना ही है, एगो पॉइंट ये है इंपॉर्टेंट, पंद्रह लीटर पर चिल्ड्रन के हिसाब से पानी रहेगा। अब आते हैं rule number seven. Rule number seven है amenities to be provided at creche. Amenities का मतलब क्या होता है समझते हैं। अम्यूनिटीज का मतलब होता है साधन। अम्यूनिटीज का मतलब जैसे खाना का रहेगा, ठीक, जैसे कपड़ा लत्ता रहेगा, जैसे मेडिकल का सामान रहेगा, है ना, फर्स्ट एड किट रहेगा। हाँ, बच्चा है चोट वोट लगा लेगा तो क्या करेंगे हम, फर्स्ट एड का किट रहेगा, ठीक। तो ये सब जो चीज़ है इसको हम लोग बोलते हैं अमेनिटीज़। तो फर्स्ट एड रूम में जो क्रैच, सॉरी क्रैच होता है, क्रैच में हम लोग क्या क्या रखेंगे ये सब हमको कहाँ से पता चलेगा, तो चलिए यहाँ पे हम आपको समझा देते हैं एक बार। चलिए रूल नंबर सात में हम पढ़ रहे हैं amenities to be at at creche, to be provided at creche. Creche में क्या क्या रहेगा, तो यहाँ पे हम आपको बताना चाहते हैं शेड्यूल टू और शेड्यूल थ्री के बारे में। शेड्यूल टू में क्या दिया हुआ है, मेडिकल का सामान, इसमें फर्स्ट एड भी आ जाएगा। और शेड्यूल थ्री में क्या दिया हुआ है, खाना, कपड़ा और अदर सामान, और अदर सामान।
तो ये वाला मेरे साथ रटिए आप। रूल नंबर सेवन में दिया हुआ है amenities to be provided at creche, जिसमें दो शेड्यूल, एक है schedule number two. Schedule number two में क्या दिया है, मेडिकल का सामान, जैसे फर्स्ट एड का सामान हो गया है ना, चोट घाट लगता है उसका कुछ सामान रखा जाता है बच्चा लोग के लिए, तो मेडिकल का सामान शेड्यूल नंबर टू में दिया हुआ है। मेडिकल का सामान किसमें दिया हुआ है, शेड्यूल नंबर टू में दिया हुआ है। मेडिकल का सामान किसमें दिया हुआ है, शेड्यूल नंबर टू में दिया हुआ है। तो शेड्यूल नंबर वन में क्या दिया हुआ है, स्टैंडर्ड ऑफ क्रैच। थोड़ा देर पहले बताए थे आपको, स्टैंडर्ड ऑफ क्रैच दिया हुआ है शेड्यूल नंबर वन में। बाकी लास्ट में रिवीजन कराएंगे तो रिवीजन तो जरूर कीजिएगा। शेड्यूल नंबर टू में दिया है मेडिकल का सामान, शेड्यूल नंबर वन में दिया है standard of creche, schedule number three में दिया हुआ है diet, clothing and other amenities, diet, clothing and other amenities, diet, clothing and other amenities. मेरे साथ रटिए। शेड्यूल नंबर थ्री में क्या दिया है, खाना, कपड़ा लत्ता और सामान, खाना, कपड़ा लत्ता और सामान। शेड्यूल नंबर थ्री में दिया है खाना, कपड़ा लत्ता और सामान। बच्चा को क्या कितना खाना रखना है, कौन कौन कितना कपड़ा रखना है, सामान वामान और क्या रखना है, तो वो सब दिया हुआ है शेड्यूल नंबर थ्री में। चलिए अब रूल नंबर सात में कुछ पॉइंट भी है, समझते हैं। पीने का पानी, ये क्वेश्चन पूछता है और पूछा है, ठीक है। हम भी जब एग्जाम दिए थे जीएमडीसी का, जीपीसीएल का, तो बहुत सारा जगह पे क्रैच से रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है। चलिए, पीने का पानी दो लीटर प्रति बच्चा, पीने का पानी कितना रखा जाएगा, दो लीटर प्रति बच्चा। हर बच्चा के लिए कम से कम दो लीटर पानी रखा जाएगा। तो ये क्वेश्चन पूछता है कि पीने का पानी बच्चा के लिए कितना रखा जाएगा, दो लीटर, एक लीटर, आधा लीटर। तो लड़का लोग सोचता है कि यार छोटा छोटा बच्चा है कितना पानी पिएगा, आधा लीटर काफ़ी है। तो नहीं, ऐसा नहीं होता है, बच्चा को पानी ज़्यादा रखना पड़ता है। दो लीटर प्रति बच्चा पानी रखना पड़ता है, शुद्ध पानी, ठंडा पानी, ठीक है। गर्मी वर्मी का टाइम है तो ठंडा पानी, शुद्ध पानी रखना पड़ता है, है ना। तो दो लीटर प्रति बच्चा पानी रखना पड़ता है। पीने का पानी कितना रखना पड़ेगा, दो लीटर प्रति बच्चा रखना पड़ेगा पीने का पानी, ठीक है। हम नहाने का पानी के बारे में बताए थे, एक बार फिर से रिकैप कर दे रहे हैं। नहाने का पानी कितना रखना पड़ेगा, पंद्रह लीटर प्रति बच्चा, पंद्रह लीटर प्रति बच्चा कितना रखना पड़ेगा, पंद्रह लीटर प्रति बच्चा, ठीक है। नहाने का पानी पंद्रह लीटर प्रति बच्चा, पीने का पानी दो लीटर प्रति बच्चा। तो ये पॉइंट चूंकि यहाँ का नहीं तो इसको हटाते हैं, लास्ट में रिकैप करेंगे तो सब ले लेंगे एक साथ। चलिए ये हो गया, बस यही है रूल नंबर सेवन में। रूल नंबर सेवन में शेड्यूल टू के बारे में थोड़ा सा याद रखना है। मेडिकल का सामान शेड्यूल टू में दिया है, शेड्यूल थ्री में कपड़ा लत्ता और अदर सामान दिया हुआ है, है ना। डाइट का खास खाना, कपड़ा लत्ता और सामान। पीने का पानी दो लीटर प्रति बच्चा और नहाने का पानी पंद्रह लीटर प्रति बच्चा रह देगा, ठीक है। चलिए, बच्चा बच्चा बोल रहे तो याद रहा किसका बच्चा है, किसका बच्चा है, अपने मम्मी पापा का बच्चा है, मीम था। खैर चलिए आगे बढ़ते हैं। रूल नंबर एट पे आते हैं, ठीक है, रूल नंबर एट पे आते हैं। तो रूल नंबर एट में एक लाइन लिखा हुआ है कि क्रैच तब तब खुला रहेगा, क्रैच तब तब खुला रहेगा चाहे डे हो चाहे नाइट हो, डे हो चाहे नाइट हो, तभी तभी खुला रहेगा जब कोई महिला, जब कोई महिला काम करती हो, काम करती हो। क्रैच कब खुला रहेगा? जब माइंस जा रही है कोई महिला काम करने के लिए तो क्रैच खुला रहेगा। अब दिन में महिला जा रही है काम करने तो दिन में खुला रहेगा, रात में जा रही है रात में खुला रहेगा, शाम में जा रही है शाम में खुला रहेगा। जब महिला उस माइंस में जा रही है क्रैच आपका खुला रहेगा, ठीक है। बस यही लाइन है। तो ये कॉन्सेप्ट वाला चीज़ है। आगे बढ़ते हैं आगे। Rule number nine, rule number nine भी use of the creche, use of the creche, ये भी कॉन्सेप्ट वाला चीज़ है। इसमें बोला गया है कि जो बच्चा है जिसके लिए बनाया गया है क्रैच, ठीक है, जो अटेंडेंट होता है जो बच्चा लोग का हाजिरी वाजरी ले रहा है, देख रहा है, कुछ सुपरवाइजरी स्टाफ होते हैं जो बच्चा लोग को लगातार नज़र रखते हैं, ठीक है, है ना, और जिसको ऑर्डर दिया गया है, है ना, इंचार्ज इंचार्ज जो है उसको छोड़ के कोई भी आदमी क्रैच में नहीं जाएगा और उसका इस्तेमाल नहीं करेगा। ऐसा नहीं कि बगल से कोई आदमी गुजर रहा था, देखा कि क्रैच है तो घुस गया, बच्चा लोग के साथ खेलने लगा, ऐसा नहीं। देखो यार, इलीगल एक्टिविटी भी होता है तो अंदर घुसने का परमिशन नहीं होता है। जिसका बाल बच्चा है, जो जॉब करता है, जो ऑथराइज पर्सन है, जैसे इसका मम्मी है, ठीक है, कोई मम्मी है जो जॉब करती है, उसका बच्चा है तो उसका बच्चा क्रैच में रहेगा तो उसका मम्मी घुस सकती है, लेकिन उसका बच्चा अगर नहीं है तो फिर वो अंदर नहीं जाएगी, या कोई आदमी है वो आदमी अंदर नहीं जाएगा। क्रैच में सिर्फ लिमिटेड पर्सन ही जाता है, बच्चा है, कुछ अटेंडेंट होते हैं जो वहाँ पे जॉब करते हैं, सुपरवाइजरी स्टाफ होते हैं जो बाल बच्चा को देख रहे होते हैं, और जिसको परमिशन दिया गया है, जिससे जो इंस्पेक्शन करने के लिए जाते हैं कि क्रैच सही से चल रहा है नहीं चल रहा है, ठीक है, मेडिकल प्रैक्टिशनर वगैरह हो गए हैं, है ना, इंचार्ज हो गया, तो ये सब जा सकता है, बाकी कोई फालतू आदमी बाहर का नहीं जाएगा, ठीक। तो ये भी कॉन्सेप्ट वाला चीज़ है रूल नंबर नाइन। अब आते हैं rule number ten. Rule number ten में दिया हुआ है मेडिकल अरेंजमेंट्स, मेडिकल अरेंजमेंट्स, ठीक है। यहाँ से एक क्वेश्चन पूछता है, चलो इसको हम इग्नोर, इसको बड़ा बढ़िया समझते हैं। Rule number ten, I hope आपको समझ में आ रहा होगा यार, बोर नहीं होने होंगे आप। अच्छा एक घंटा होने को है, ठीक है, चलो कोई नहीं। क्वेश्चन पूछता है कि क्रैच में बच्चा का मेडिकल जांच, बच्चा का मेडिकल जांच बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, कितने समय अंतराल पे कराते हैं, तो याद रखिएगा हर महीना। बच्चा का मेडिकल जांच हर महीना किया जाएगा। और रिकॉर्ड कौन से फॉर्म में रखते हैं? फॉर्म ए में रखते हैं, फॉर्म ए में रखते हैं। मेडिकल जांच बच्चा का कितना अंतराल पे होगा? हर महीना होगा। रिकॉर्ड किस में रखते हैं? फॉर्म ए में रखते हैं। कौन करेगा? क्वेश्चन उठता है कौन करेगा, तो यहां पे लिखना होगा क्वालिफाइड, स्पेलिंग पे इग्नोर कीजिएगा, मेडिकल प्रैक्टिशनर, प्रैक्टिशनर। रूल नंबर 10 में जो पॉइंट है बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन है, है ना, हम ही से पूछा था जीपीसीएल में। चिल्ड्रेन का मेडिकल जांच, एक सेकेंड, बच्चा का मेडिकल जांच कितना अंतराल पे होता है? तो हर महीना होता है। मेडिकल जांच बच्चा का कितना अंतराल पे होता है? तो हर महीना होता है। रिकॉर्ड कौन से फॉर्म में भरा जाता है? फॉर्म ए में भरा जाता है। रिकॉर्ड जो है बच्चा का मेडिकल जांच किए, अब उसका जो रिकॉर्ड भरा जाएगा वो फॉर्म ए में भरा जाएगा। कौन करेगा, कौन करेगा जांच, मेडिकल जांच कौन करेगा? तो क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर करेगा, क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर करेगा। एमबीबीएस वाला डॉक्टर करेगा नहीं, क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर करेगा। सिविल सर्जन करेगा नहीं, क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर करेगा। ठीक है, तो qualified medical practitioner, qualified medical practitioner, qualified medical practitioner याद कर लीजिए। क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर को ही हम मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज बोलते हैं। हम जब डेफिनेशन पढ़ा रहे थे तो स्टार्टिंग में ही बताए थे, तीन ठो डेफिनेशन बताए। कॉम्पिटेंट अथॉरिटी कोयला के लिए कोल माइंस वेलफेयर कमिश्नर होता है, अदर माइंस के लिए सीआई या जो पर्सन को अपॉइंट किया जाता है वो होता है। क्रैच, जिसके बाद आपको क्रैच के बारे में बताया कि छः साल से कम बच्चा अगर हो, जो महिला काम करती है उसके लिए एक रूम बनाया जाता है, इसको क्रैच कहते हैं। फिर मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज के बारे में बताया, क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर को ही मेडिकल इंचार्ज कहा जाता है। यहाँ तक आपका क्लियर हो गया आई होप। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बच्चा का मेडिकल जांच हर महीना होता है, बच्चा का मेडिकल जांच हर महीना होता है। रिकॉर्ड कौन सा फॉर्म में भरते हैं? फॉर्म ए में। रिकॉर्ड कौन सा फॉर्म में भरते हैं? फॉर्म ए में। कौन करेगा? क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर करेगा। कौन करेगा? क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर करेगा। Medical officer in charge, medical officer in charge जो है वो इसका, इसी को कहा जाता है क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर। अभी एक क्वेश्चन और है जो पूछता है अक्सर, नर्सिंग मदर। देखो नर्सिंग मदर को ये जो नाम है ये भारत में प्रचलित नहीं है। नर्सिंग मदर का मतलब होता है दाई माँ। दाई माँ होता है जैसे क्रैच के बारे में आपको बताएं कि बच्चा छोड़ के चला गया तो बच्चा को पालना है, पोसना है, खिलाना है, पिलाना है, पढ़ाई लिखाई करवाना है, तो इसको हम लोग दाई माँ कहते हैं, नर्सिंग मदर कहते हैं। नर्सिंग मदर का बेसिकली प्रॉपर एक ट्रेनिंग होता है, तो वहाँ पे ट्रेंड नर्सिंग मदर ही रहती है। हालांकि पहले वाला अगर है तो उसमें छूट दिया जाता था, पहले ऐसा कोई नियम नहीं था। तो पहले से अगर जॉब कर रही है, ठीक है, वो अभी हम आपको <clears throat> बताएंगे, ठीक है। अगर पहले से जॉब कर रही है, 1963 से पहले जॉब कर रही है तो चलता है, लेकिन उस टाइम छूट दिया गया था। उसके बाद जितने भी हायर किए जा रहे हैं वो नर्सिंग मदर वाला हायर किए जा रहे हैं, ठीक है, उस पर आते हैं। तो नर्सिंग मदर का भी मेडिकल जांच होता है।
मेडिकल जांच नर्सिंग मदर का होता है। कितने अंतराल पे होता है? दो महीने में होता है, दो महीने में एक बार, ठीक है। बच्चा का हर महीना, नर्सिंग मदर का दो महीने। नर्सिंग मदर का क्या जरूरत है? देखो ऐसा है कि नर्सिंग मदर अगर वहाँ जॉब कर रही है तो छोटा-छोटा बच्चा लोग के साथ खेल रही है, चार साल पाँच साल का है, और बच्चा लोग बड़ा नाजुक होता है। अगर नर्सिंग मदर के पास कोई भी इन्फेक्शन आ जाता है कहीं से, कहीं से कोई इन्फेक्शियस डिजीज़ हो गया या कुछ भी ऐसा हो गया, तो बच्चा लोग के साथ बहुत दिक्कत हो सकता है। इसीलिए नर्सिंग मदर का भी मेडिकल जांच किया जाता है हर दो महीने में कि वो स्वस्थ है नहीं है। अगर बीमार पड़ती है या थोड़ा सा भी अगर दिक्कत होता है तो उसको कुछ टाइम के लिए बैठा दिया जाता है, है ना, या कुछ अल्टरनेट काम पे लगा दिया जाता है। तो मेडिकल जांच दो महीने में किया जाता है नर्सिंग मदर का। इसका जो रिकॉर्ड है वो कौन से फॉर्म में लिखते हैं? तो फॉर्म बी में रखते हैं। कौन से फॉर्म में रखते हैं? फॉर्म बी में रखते हैं। कौन से फॉर्म में रखते हैं? फॉर्म बी में रखते हैं। कौन करेगा? तो यही करेगा medical practitioner, qualified medical practitioner, जिसको मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज भी कहते हैं, ठीक है, ये करेगा। चलिए यहाँ तक आई होप आपका क्लियर हो गया होगा, यहाँ तक आई होप आपका क्लियर हो गया होगा, रूल नंबर दस तक क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलिए इसको बार बार रिवीजन कीजिए। बच्चा का मेडिकल जांच हर महीना, नर्सिंग मदर का मेडिकल जांच दो महीना में एक बार, रिकॉर्ड बच्चा का मेडिकल जांच का किस में रखते हैं? फॉर्म ए में रखते हैं। नर्सिंग मदर का मेडिकल जांच का रिपोर्ट किस में रखते हैं? फॉर्म बी में रखते हैं। कौन करता है जांच? Qualified medical practitioner. Qualified medical practitioner को ही मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज कहा जाता है, ठीक है। चलिए यहाँ तक ऐसे क्लियर कीजिएगा, धीरे धीरे पढ़िएगा, आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें एक और पॉइंट है, उसको भी लिख देना चाहते हैं, बार बार देखते रहिएगा अगर दिक्कत होगा तो, है ना। धीरे धीरे ही जा रहा, ज़्यादा स्पीड में नहीं जा रहा है, है ना, क्योंकि ये सब देखो बड़ा ही छोटा चीज़ है और ये सबको अगर आप छोड़ते हैं ना तो आप एक अच्छा खासा मतलब समझिए अपना पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हैं। तो कभी भी creche, pit head, bath rule, mines act, mines rule, ये सब छोड़ना नहीं है मेरे भाई, यही सब स्कोरिंग है, आपको वरदान देगा ये सब। चलिए मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज, हम किसकी बात कर रहे हैं आपको पता चल ही गया होगा, क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर की बात कर रहे हैं, या फिर जो वेलफेयर ऑफिसर होता है, ठीक है, या फिर जिसको मैनेजर रखा है। मैनेजर किसको रखता है? जनरली क्या होता है, मैनेजर कोई ऑफिसर इंचार्ज को रखता है, ऑफिसर इंचार्ज को। तो उसका काम होता है सुपरवाइजर, सुपरविजन करना। क्रैच में आएगा, देखेगा, अगर कैच में कुछ भी गड़बड़ी होता है तो पहले ऑफिसर इंचार्ज या वेलफेयर ऑफिसर या मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज से पूछा जाता है कि ऐसा गड़बड़ी क्यों हुआ, नहीं हुआ। तो वो देखता है सब, वो सुपरवाइजरी स्टाफ को जो भी है उसको थोड़ा सा निर्देश देता है। तो ये कॉन्सेप्ट है, उसमें कुछ ऐसा है नहीं। चलिए अब आते हैं रूल नंबर ग्यारह, प्रोविजन ऑफ स्टाफ।
प्रोविजन ऑफ स्टाफ, तो इसमें आपका सबसे पहले आएगा एक शेड्यूल। सबसे पहले क्या आएगा? शेड्यूल। स्पेलिंग को इग्नोर कीजिएगा। शेड्यूल नंबर चार, शेड्यूल नंबर चार में दिया हुआ है staff in creche. Staff in creche, staff in creche का मतलब शेड्यूल नंबर चार में बताया गया है कि अगर आप क्रैच में कोई स्टाफ को हायर करते हैं, अगर नर्सिंग मदर है तो उसका ट्रेनिंग कितना होना चाहिए, कौन सा संस्थान से एफिलेटेड होना चाहिए, ये सब कुछ स्टाफ इन क्रैच वाला जो शेड्यूल चार है उसमें दिया हुआ है। कितना स्टाफ कौन कौन सा टाइप का क्रैच में रखा जाता है, ये सब कुछ डिटेल में बताया गया। तो आपको खाली नाम याद रखना है शेड्यूल नंबर चार में स्टाफ इन क्रैच। याद कीजिए तो एक बार तीन में हम क्या बताए थे, शेड्यूल नंबर तीन में हम क्या बताए थे एक बार याद कीजिएगा फटाक से। शेड्यूल नंबर दो में क्या बताए थे और शेड्यूल नंबर एक में क्या बताए थे, चलिए हम बताते हैं। शेड्यूल नंबर एक में हम बताए थे standard of creche, standard of creche, इसी में आपका A type, B type, C type, D type के बारे में हम आपको बताए थे, ठीक है। चार टाइप का क्रैच होता है स्टैंडर्ड ऑफ क्रैच। सेकंड में आपको बताए थे कि मेडिकल इक्विपमेंट क्या क्या रखा जाता है, मेडिकल इक्विपमेंट क्या रखा जाता है, शेड्यूल टू में दिया हुआ है। शेड्यूल थ्री में क्या लिखा है, खाना पीना, कपड़ा लत्ता, मतलब क्लोथिंग एंड अदर एसेसरीज, ठीक है, अदर एमेनिटीज, इसके बारे में शेड्यूल थ्री में दिया गया है। और शेड्यूल फोर में दिया गया है स्टाफ इन क्रैच, कौन कौन सा स्टाफ रखा जाएगा ये शेड्यूल फोर के हिसाब से डिसाइड किया जाएगा, ठीक है। लास्ट में एक बार भयंकर रिकैप करेंगे, तो अभी बंद करके मत सूतना, ठीक है। स्टाफ इन क्रैच, ठीक है। चलिए रूल नंबर हम ग्यारह पे पढ़ रहे थे। जो क्रैच नर्स का ट्रेनिंग किया हो, जिस जिसको हम नर्सिंग मदर रखते हैं, नर्सिंग मदर है ना, तो ये हम लोग जनरली क्या करते हैं, जो क्रैच का ट्रेनिंग लिया उसी को रखते हैं। लेकिन एक जून उन्नीस से पहले वाला में, से पहले वाला में हम क्या करते हैं, एजम्पशंस यानी छूट देते हैं, क्योंकि इससे पहले ऐसा नियम नहीं था। एक जून उन्नीस से पहले ऐसा कोई स्पष्ट नियम नहीं था कि कोई बच्चा को संभालने के लिए ट्रेनिंग करना जरूरी है क्या, है ना, तो ऐसा जरूरी नहीं था, बाद में नियम बनाया गया था। तो नर्सिंग मदर अगर एक जून दो उन्नीस सौ तिरसठ से पहले का बना हुआ है तो जरूरी नहीं है कि वो ट्रेनिंग किया होगा, ठीक है। चलिए यहाँ तक क्लियर हो गया। क्रैच इंचार्ज सन समझते हैं, क्रैच इंचार्ज जिसके बारे में हम आपको बताएं, medical officer incharge, welfare incharge या क्रैच ऑफिस इंचार्ज जिसको हम लोग बोलते हैं। अगर ये बीमार पड़ गया, क्रैच इंचार्ज है, अगर ये बीमार पड़ गया तो इस कंडीशन में, या कुछ भी दिक्कत हो गया, इसका समस्या हो गया, पर्सनल समस्या हो गया, तो उस कंडीशन में जो माइंस का मैनेजर होगा वो तीस दिन के लिए, तीस दिन के लिए क्या कर सकता है, हायर कर सकता है, टेम्प्रोरी। तीस दिन से ज़्यादा टाइम के लिए हायर नहीं कर सकता है। तो कभी भी अगर क्रैच इंचार्ज बीमार पड़ जाए या कुछ अलग सिचुएशन हो जाता है तो कुछ टेम्प्रोरी टाइम के लिए एक अलग से क्रैच इंचार्ज हायर किया जा सकता है, लेकिन ऐसा हायर सिर्फ और सिर्फ मैक्सिमम तीस दिन तक किया जा सकता है। तीस दिन तक के लिए मैक्सिमम आप टेम्प्रोरी हायर कर सकते हैं, इसके बाद फिर आपको परमानेंट करना पड़ेगा। तो यहाँ तक आपका क्लियर हो गया होगा, रूल नंबर ग्यारह तक क्लियर है।
आगे बढ़ते हैं, रूल नंबर बारह। रूल नंबर बारह में दिया है maintenance of record. Maintenance of record, इसमें आता है एक फॉर्म सी, जो लास्ट फॉर्म है क्रैच का। फॉर्म सी में बोला गया है particular of children attending the creche, recording of particulars of the children attending the creche. क्या बोल रहे हैं हम? बोल रहे हैं कि बच्चा कितना माइंस में, अब बच्चा कितना आ रहा है नहीं आ रहा है, इसका भी तो रिकॉर्ड रखना पड़ेगा ना जी। तो बोला आप फॉर्म सी में लिखते हैं। फॉर्म सी में बच्चा का नाम लिखाता है, बच्चा क्या नाम है, कितना उम्र है, किसका लड़का है, कौन जॉब करता है, जो जॉब करता है उसका एम्प्लॉय नंबर क्या है, एम्प्लॉय कोड क्या है, कौन सा शिफ्ट में जॉब करता है, कितना टाइम से कितना टाइम के लिए बच्चा रह रहा है। तो ये बेसिकली एक फॉर्म होता है। फॉर्म सी जो है वो एक रजिस्टर होता है, इस रजिस्टर में बच्चा का एंट्री किया जाता है, बच्चा का डिटेल, इसमें पर्टिकुलर डिटेल हम लिखते हैं, ठीक है। चलिए तो एक बार हम फॉर्म को बता देते हैं फिर से। फॉर्म ए में हम बताए थे, फॉर्म बी बताए थे और फॉर्म सी बताए थे, ठीक। फॉर्म ए हम क्या बताए थे? फॉर्म ए में बताए थे कि जो मेडिकल, अच्छा नहीं बताया था, मेडिकल एग्जाम जो होता है, ठीक है, मेडिकल एग्जाम जो होता है उसका रिजल्ट है ना, कि कैसा है मेडिकल एग्जाम जो होता है उसका रिजल्ट, रिपोर्ट जिसको हम लोग कह सकते हैं, रिजल्ट ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा, रिपोर्ट ज़्यादा अच्छा रहेगा, वो हम मेडिकल फॉर्म ए में भेजते हैं, ठीक है। उसके बाद result of medical examination of children, ये हम चिल्ड्रेन का बात कर रहे हैं, चिल्ड्रेन का। फॉर्म बी में क्या है? फॉर्म बी में recording the result of the medical examination, ठीक है, एग्जाम वो आपका जो नर्सिंग मदर वगैरह होता है, स्टाफ होता है, उसके लिए करते हैं। और फॉर्म सी जो है वो चिल्ड्रेन का डिटेल, चिल्ड्रेन का पर्टिकुलर हम लोग इसमें रखते हैं। तो चलिए हम बताते हैं आगे, फिर से एक बार रिपीट करेंगे, डोंट वरी, ठीक है। और रूल नंबर बारह में एक और पॉइंट था कि जो मेडिकल ऑफिस इंचार्ज होगा या जो भी इंचार्ज होगा, जो भी इंचार्ज होगा, सिंपल भाषा में इंचार्ज समझो, इंचार्ज के पास एक कंप्लेंट रजिस्टर्ड होगा, कंप्लेंट रजिस्टर्ड होगा और उस रजिस्टर में कोई भी गार्जियन चाहेगा तो कंप्लेन लिख सकता है, कोई स्टाफ हो, गार्जियन हो, किसी के बारे में लिखना चाहता है तो लिख सकता है, ताकि इंचार्ज उस पर एक्शन ले सके, उसको गाइड कर सके, उसको रेक्टिफाई कर सके, ठीक है। तो कॉन्सेप्चुअल है, इसका पॉइंट पूछा नहीं जा सकता है। रेगुलेस rule number, sorry rule number तेरह, तेरह में कुछ नहीं, इंस्पेक्शन ऑफ क्रैच है, मतलब क्रैच का जांच होता है, वही लिखा हुआ है और कुछ नहीं दिया उसमें। रूल नंबर चौदह, तो रूल नंबर चौदह में जो हम आपको बहुत पहले बता चुके हैं कि नाइनटीन फिफ्टी नाइन, समझिएगा एक मिनट, द Mines Creche Rule 1959 ये जो है ये पूरी तरह से रद्द हो चुका है। अब द माइन क्रैच रूल 1966 जो है वो जारी हुआ है। तो बस रूल नंबर 14 में यही पॉइंट लास्ट लिखा हुआ है। चलिए अब एक बार हम पूरा का पूरा शुरू से लास्ट तक रिवीजन करते हैं। पूरा का पूरा आप कर लिए हैं द माइन क्रैच रूल। तो हमने आपको क्या बताया, क्रैच का मतलब क्या है? क्रैच एक टाइप का घर है, एक बिल्डिंग है जिसमें बच्चा लोग रहता है। कौन सा बच्चा रहता है? जब महिला का छः साल से छोटा बच्चा है और महिला नियोजित है उस जगह पे क्रैच बनाया जाता है। क्रैच कब खुला रहेगा? जब भी महिला ड्यूटी पे जा रही है तब तक वो क्रैच खुला रहेगा। क्रैच रूल कब प्रकाशित किया गया था? 1 अप्रैल 1966 को प्रकाशित किया गया था, द माइन क्रैच रूल 1966। ये कहाँ पे फॉलो होता है? जहां पर भी माइंस एक्ट 1952 फॉलो होता है उस जगह पर ये फॉलो होता है। सेक्शन 58 के अनुसार बना है, 57 के हिसाब से रेगुलेशन बना है, 58 के हिसाब से रूल बना है और 60 और 60 ए के हिसाब से बहुत सारा बाइलो बनता है लगातार। ठीक है, कहाँ कहाँ लागू है? तो माइंस एक्ट जहाँ जहाँ लागू है उस जगह पे ये लागू है। अब आते हैं हम लोग कुछ और टर्मिनोलॉजी के ऊपर में, तो आगे देखते हैं इसमें डेफिनेशन। फिर हमने डेफिनेशन बताया, डेफिनेशन क्या बताया? कॉम्पिटेंट अथॉरिटी। कॉम्पिटेंट अथॉरिटी हम लोग किसको बोलेंगे? In respect of coal mines. Coal mines की अगर बात करें तो कोल माइन वेलफेयर ऑफिसर को ही हम लोग कॉम्पिटेंट अथॉरिटी बोलेंगे। कोल माइन वेलफेयर कमिश्नर को ही हम क्या बोलेंगे? कॉम्पिटेंट अथॉरिटी बोलेंगे कोयला माइंस के लिए। लेकिन कोयला माइंस को छोड़ के कोई और माइंस है तो चीफ इंस्पेक्टर भी हो सकता है कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, या कोई पर्सन जिसको इस काम के लिए चुना गया है वो भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी हो सकता है। फिर क्रैच यहाँ पे आता है डेफिनेशन। क्रैच के बारे में बता चुके हैं, एक रूम होता है जहाँ पे सुविधा होता है, छः साल से छोटा बच्चा रहता है, जहाँ महिला नियोजित होती है। ठीक है, चलो medical officer in charge. Medical officer in charge क्या है? मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज को ही हम क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर भी कहते हैं। बारह महीने में कभी भी अगर महिला नियोजित होती है तो आपको ये रखना पड़ता है, क्रैच बनाना पड़ता है। ठीक है, चलो प्रोविजन ऑफ क्रैच। प्रोविजन क्या है क्रैच का? तो जो बोले वही सब चीज़ है। कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जो जिसके बारे में बताएं है ना, जो कोयला माइंस के लिए कोल माइंस वेलफेयर कमिश्नर है और अदर माइंस के लिए आपका सीआई या कोई ऐसा आदमी जिसको इस काम के लिए रखा है वो है। वो अगर कहे भी चाहे तो कोई भी माइंस में क्रैच बनाने में समय अवधि में छूट दे सकता है। आपको सिचुएशन भी बताएं कि कोई माइंस है अभी नया नया खुला है, क्रैच बनाने का उसके पास जगह नहीं है तो उसको छूट दे सकता है, या टेम्प्रोरी इंस्टॉल करने के लिए भी कहा जा सकता है। कोई दो माइंस है, ए माइंस और बी माइंस, दोनों माइंस मिल के चाहता है कि हम एक क्रैच बनाएं तो उसके लिए भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी छूट दे सकता है। तो दो माइंस मिलकर भी एक चला सकता है। अगर लगातार तीन साल से ज़्यादा टाइम तक कभी यहाँ पे महिला नियोजित कम होता है, मान लीजिए बीस महिला पे हम बनाए थे लेकिन अभी दस हो गया है, लगातार तीन साल तक दस है, तो उस कंडीशन में माइंस का ऑनर अप्लाई कर सकता है, लेकिन अपना मन से क्रैच चेंज नहीं कर सकता है। ठीक है, फिर हमने प्लिंथ एरिया के बारे में बताया था। प्लिंथ एरिया क्या होता है, जो बिल्डिंग का चारों दीवारी है, बिल्डिंग का चारों दीवारी का जो एरिया है उसको हम लोग प्लिंथ एरिया कहते हैं। तो जो क्रैच होता है उसका भी बिल्डिंग है सर, तो उसका जो चार दीवारी है उसको हम लोग प्लिंथ एरिया कहेंगे, ठीक है। स्टैंडर्ड ऑफ रूल नंबर चार में हम लोग पढ़े स्टैंडर्ड ऑफ क्रैच के बारे में। स्टैंडर्ड ऑफ क्रैच में हमने क्या बताया कि क्रैच जो है वो चार टाइप का होता है, डिपेंड करता है कि कितना नंबर ऑफ महिला एम्प्लॉयड है, A type, B type, C type और डी टाइप, ठीक है। तो ए टाइप सबसे पहले हम लोग समझते हैं, जो कि शेड्यूल वन में ये पूरा का पूरा डाटा दिया हुआ है शेड्यूल वन में। ए टाइप में हमने क्या बताया कि अगर कोल माइंस है तो दस से कम अगर महिला नियोजित है, दस या दस से कम, तो उस कंडीशन में उसे ए टाइप कहा जाएगा। अगर ग्यारह से पचास है तो उसे बी टाइप कहा जाएगा। अगर इक्यावन से सौ है तो उसे सी टाइप कहा जाएगा, और सौ से ज़्यादा है तो डी टाइप कहा जाएगा। और याद रखिएगा यहाँ सौ से ज़्यादा या दो सौ से ज़्यादा, तो ये दो लिख दीजिएगा तो आपको आगे दिक्कत नहीं होगा। अगर अदर माइंस की बात करें तो ए टाइप का तीस या तीस से कम है तो उसको ए टाइप कहा जाएगा। इकतीस से लेकर के सौ है तो बी टाइप, एक सौ एक से दो सौ है तो सी टाइप, और दो सौ से ज़्यादा है तो डी टाइप। प्लिंथ एरिया भी आपको याद करना पड़ेगा। अगर ए टाइप है तो सत्ताईस पॉइंट पाँच मीटर स्क्वायर, अगर बी टाइप है तो नब्बे मीटर स्क्वायर, अगर सी टाइप है तो एक सौ चालीस मीटर स्क्वायर, और अगर डी टाइप है तो तीन सौ पच्चीस मीटर स्क्वायर उसका प्लिंथ एरिया हो जाएगा। फिर हमने बताया कि जो फ्लोरिंग होता है, यानी कि दीवार में कुछ ऊंचाई तक हम क्या करते हैं, पूरा चिकना करके रखते हैं, चाहे हम सीमेंट का इस्तेमाल करें चाहे स्टोन का इस्तेमाल करें। ये जो चिकना पोर्शन होता है वो चार मीटर हाइट तक होता है। कितना मीटर होता है? चार मीटर हाइट तक होता है। इसके बाद जो हम रूम बताएं कि जो क्रैच होता है, क्रैच में हर छः महीना में एक बार चूना का पुतैया होता है, कलरिंग किया जाता है, इसको हम लोग लाइम वॉशिंग भी कहते हैं। लाइम वॉश किया जाता है हर छः महीना में एक बार। और जो खिड़की, दरवाज़ा, फर्नीचर वगैरह है, इसको तीन साल में एक बार हम लोग वार्निशिंग करते हैं, यानी पेंट चढ़ाते हैं इसके ऊपर में, ठीक है। तीन साल में पेंट चढ़ाना, छः महीना में पुतैया करना चूना का, ठीक। अब आते हैं rule number five. Rule number five में बोला गया है प्रोविजन ऑफ लेटरिंग। लेटरिंग बनाने का अगर ए टाइप है, बी टाइप है, सी टाइप है तो एक ठो लेटरिंग, और अगर डी टाइप है तो दो ठो लेटरिंग, और अगर इन्फेक्शियस बच्चा आपका क्रैच में है तो उस कंडीशन में एक ठो एक्स्ट्रा आपको लेटरिंग रखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये था इसमें पॉइंट। अब आते हैं रूल नंबर छः में। रूल नंबर छः में बताया गया था कि अगर बाथरूम है तो बाथरूम में वॉशिंग एरिया अलग रहेगा, ड्राइंग एरिया अलग रहेगा, सब एरिया को अलग रखा जाएगा। बाथरूम में जो नहाने वाला पानी होगा वो हर बच्चा के लिए पंद्रह लीटर प्रति बच्चा, पंद्रह लीटर प्रति बच्चा पानी रखा जाएगा। यही पीने वाला पानी हमने क्या बताया था, दो लीटर प्रति बच्चा रखा जाएगा, दो लीटर प्रति बच्चा पीने वाला पानी और नहाने वाला पंद्रह लीटर प्रति बच्चा रखा जाएगा। ये पॉइंट इसमें मैंने बताया। फिर मैंने बताया कि रूल नंबर सात है जिसमें amenities to be provided creche, माने सामान उमान का रखना भैया क्रैच में, उसको बताया गया है। इसमें दो शेड्यूल आते हैं, schedule number two, schedule number three. Schedule number one में मैंने क्या बताया, स्टैंडर्ड ऑफ क्रैच, जिसमें A type, B type, C type और डी टाइप आपने पढ़ा, ठीक है। तो टोटल चार शेड्यूल है, चारों शेड्यूल के बारे में फिर से बताता हूँ। शेड्यूल नंबर वन में आपने पढ़ा स्टैंडर्ड ऑफ क्रैच, जिसमें A type, B type, C type, D type के बारे में बताया मैंने। शेड्यूल नंबर टू में आप पढ़ेंगे कि मेडिकल इक्विपमेंट क्या क्या रखना है, शेड्यूल नंबर थ्री में आप पढ़ेंगे कि क्या डाइट, खाना पीना, कपड़ा लत्ता क्या रखना है। और शेड्यूल नंबर चार में आप पढ़ेंगे staff creche of creche, staff of creche. चार शेड्यूल है टोटल। चलिए आगे बढ़ते हैं। शेड्यूल नंबर टू में यहाँ पे हमने बताया equipment and medical medicine for first aid, first aid in creche यानी फर्स्ट एड और मेडिकल से रिलेटेड सामान शेड्यूल नंबर टू के हिसाब से रखा जाता है। फिर पीने का पानी हम बता चुके हैं, दो लीटर प्रति बच्चा पीने का पानी ठंडा और शुद्ध रखा जाता है, ठीक है। फिर शेड्यूल नंबर थ्री का यहाँ पे जिक्र उठा था, खाना क्या रखा जाएगा इसमें शेड्यूल थ्री में, क्लोथिंग है, अदर एमिनिटीज़ है, ये सब आपका शेड्यूल नंबर थ्री में आएगा। अब आते हैं रूल नंबर आठ। रूल नंबर आठ में बोला गया है क्रैच तब तक खुला रहेगा, चाहे डे हो चाहे नाइट हो, जब तक महिला काम करेगी। चाहे रात में महिला दो बजे काम करने आती है तो दो बजे क्रैच को खोल दिया जाएगा, ताकि अगर महिला का बच्चा है तो वो अपना क्रैच में रख के काम कर सके, ठीक है, चाहे एगो महिला हो चाहे पौन महिला हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। Rule number nine, rule number nine में हमने क्या पढ़ा, यूज ऑफ क्रैच। क्रैच का इस्तेमाल कौन कर सकता है, तो जो बच्चा है छः साल से कम का वो करेगी, उसका जो अटेंडेंट है वो रहेगा, खाली सुपरवाइजरी स्टाफ रहेगा, और जो इंस्पेक्शन के लिए आता है वो रहेगा, ऑथराइज पर्सन। फालतू आदमी बाहर का नहीं आएगा, है ना, बाहर का आदमी ऐसा नहीं कि घुस के ले, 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 बच्चा करेगा, बच्चा ऐसा करेगा, नहीं कर सकता ऐसा, ठीक है। तो रूल नंबर नाइन में बेसिकली ये दिया हुआ है कि बाहर का आदमी को आना मना है। अब आते हैं हम लोग rule number ten, medical arrangement. Medical arrangement के बारे में क्या बताएँ, बच्चा का मेडिकल जांच महीना में एक बार, बच्चा को जो संभालती है जिसको बोलते हैं नर्सिंग मदर, उसका मेडिकल जांच दो महीना में एक बार। बच्चा का मेडिकल जांच करेंगे फॉर्म ए में रिपोर्ट लिखेंगे, जो नर्सिंग मदर है उसका मेडिकल जांच करेंगे फॉर्म बी में लिखेंगे, ठीक है। फॉर्म बी में मेडिकल जांच, नर्सिंग मदर वाला का रिकॉर्ड और बच्चा का ए। तो यहाँ पे फिर से हम आपको याद दिलाना चाहेंगे कि तीन फॉर्म के बारे में आपने पढ़ा, form A, form B, form C. Form A में आपने पढ़ा बच्चा का मेडिकल जांच का रिकॉर्ड, फॉर्म बी में आपने पढ़ा नर्सिंग मदर का रिपोर्ट, नर्सिंग मदर का मेडिकल जांच का रिपोर्ट, और फॉर्म सी में आपको मैंने बताया था कि बच्चा का डिटेल, बच्चा का डिटेल, बच्चा क्या नाम है, बच्चा का मम्मी का क्या नाम है, पापा का क्या नाम है, कौन एम्प्लॉयड है, वो कौन सा पोस्ट पे काम कर रहा है, कितना बजे ड्यूटी जाता है, तो ये सब कुछ आपका जो सी में रहेगा, फॉर्म सी में। तीन ठो फॉर्म है, चलिए बता दिया मैंने। कौन जांच करेगा, क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर, जिसको मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज भी कहा जाता है, ठीक है। मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज हो, वेलफेयर ऑफिसर हो, या फिर जो भी इंचार्ज होगा वो सुपरविजन के लिए जिम्मेदार होगा क्रैच का। फिर आते हैं provision of staff. Provision of staff आपका क्रैच रूल शेड्यूल नंबर चार में दिया हुआ है, स्टाफ इन क्रैच, ठीक है। इसमें क्रैच नर्स में ट्रेनिंग लिया हो उसी को हम लोग रखते हैं, नर्सिंग वाला जो, जो भी नर्सिंग मदर वाला ट्रेनिंग लिया है उसी को हम लोग क्रैच में रखते हैं। लेकिन एक जून उन्नीस सौ तिरसठ से पहले अगर कर रही है तो कोई ज़रूरत नहीं है ट्रेनिंग का, ट्रेनिंग पहले नहीं हुआ करता था, बाद में इसको जारी किया गया था, ठीक है।
अगर कभी भी मान लीजिए क्रैच का इंचार्ज अब्सेंट रहता है किसी कारण से, तो अगर 30 दिन तक का समय है, 30 दिन तक के लिए आप टेम्पोररी हायर कर सकते हैं, 30 दिन से ज़्यादा समय के लिए आप नहीं कर सकते। 30 दिन या उससे कम समय के लिए आप टेम्पोररी क्रैच का इंचार्ज को हायर कर सकते हैं। अब आते हैं मेंटेनेंस ऑफ रिकॉर्ड में। इसमें फॉर्म सी का जिक्र आता है। फॉर्म सी में मैंने बताया कि बच्चा का पूरा डिटेल, क्या नाम है बच्चा, क्या नाम है, पूरा डिटेल लिखा जाएगा, ठीक है। इसके बाद मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज के पास एक रजिस्टर लिखा जाएगा, कंप्लेंट रजिस्टर, जिसमें कोई भी बच्चा, बच्चा गार्जियन कंप्लेन कर सकता है। रूल नंबर तेरह में है इंस्पेक्शन ऑफ क्रैच, जैसा का तैसा, मतलब इंस्पेक्शन जैसा ऐसा होगा वैसा वैसा इस पर लिखा जाएगा, है ना। रूल नंबर क्रैच इंस्पेक्शन। और चौदह में लिखा हुआ है कि जो पहले वाला था the mine creche rule 1959, वो वाला बंद हो गया है, अब हम लोग 1966 वाला पढ़ेंगे। लास्ट में फिर से हम फॉर्म को एक बार फिर से जिक्र करते हैं, बार बार आपको रिपीट कर रहे हैं, जान रहे हैं, लेकिन याद कर लो क्योंकि यही सब काम आएगा। Form A, form B, form C, तीन ठो फॉर्म हमने बताया था। फॉर्म ए में बच्चा का मेडिकल जांच, बच्चा का, किसका, बच्चा का। फॉर्म बी में नर्सिंग मदर का, नर्सिंग मदर का मेडिकल जांच, नर्सिंग मदर का मेडिकल जांच, याद रखिएगा। फॉर्म ए में बच्चा का मेडिकल जांच, फॉर्म बी में नर्सिंग मदर का मेडिकल जांच। बच्चा का मेडिकल जांच कब होता है, महीना में एक बार होता है। नर्सिंग मदर का मेडिकल जांच कब होता है, दो महीना में एक बार होता है, ठीक है। अब आते हैं फॉर्म सी पे। फॉर्म सी क्या है, फॉर्म सी में है बच्चा का डिटेल, बच्चा का पर्टिकुलर डिटेल, है ना, तो वो हम लोग फॉर्म सी में लिखते हैं। तो तीन ठो फॉर्म है, फिर से याद करा रहे हैं आपको, इरिटेशन हो रहा होगा पता है हमको, लेकिन फिर से याद करा रहे हैं। फॉर्म ए में बच्चा का मेडिकल जांच एक महीना में होगा, क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर लेगा, फॉर्म ए में लिख देगा। फॉर्म बी में जो बच्चा को संभालती है नर्सिंग मदर, उसका मेडिकल जांच होगा, दो महीना में एक बार होगा, क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर जिसको मेडिकल इंचार्ज भी कहा जाता है वो लेगा। फॉर्म सी में बच्चा का डिटेल लिखा जाएगा पूरा डिटेल में। तो तीनों फॉर्म को बड़ा अच्छे से याद कर लीजिएगा, कभी भी पूछा जा सकता है। अब आते हैं शेड्यूल में। शेड्यूल में हमने आपको बताया चार शेड्यूल होता है, एक दो तीन चार, चार शेड्यूल होता है। पहला शेड्यूल है स्टैंडर्ड ऑफ फॉर क्रैच, जो कि रूल नंबर चार में भी दिया हुआ है। इसमें क्या है बेसिकली, इसमें ए बी सी डी चार टाइप का क्रैच है, इसके बारे में बताया गया है standard for creche, A B C D. Schedule number दो में क्या है, मेडिकल इक्विपमेंट क्या रखेंगे उसका डिटेल। शेड्यूल नंबर थ्री में क्या है, खाना कपड़ा लत्ता और अदर सामान क्या रखेंगे उसका डिटेल। और शेड्यूल फोर में है स्टाफ इन क्रैच, कौन कौन सा स्टाफ को आपको रखना है, क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, ये इसमें दिया हुआ है। तो आपका Mines Creche Rule 1966 पूरी तरह से समाप्त होता है। आप इसको पढ़ेंगे एक दो बार तो याद हो जाएगा। कौन सा चीज़ आपको नहीं याद रहेगा उसको हम एक बार फिर से रिपीट कर दे रहे हैं। कौन सा चीज़ आपको एकदम याद नहीं रहेगा, अभी भुला जाइएगा दस मिनट में, हम आपको लिख दे रहे हैं। A standard for creche. ये हमसे लिखवा लीजिए, आप भूल जाइएगा अगर आप बार बार इसको रिकैप नहीं कीजिएगा तो। एक बार लास्ट में जाते जाते रिकैप कर देते हैं। टाइप्स ऑफ क्रैच अलग तरफ, कोला के लिए अलग तरफ, अदर माइंस के लिए अलग तरफ, और plinth area, plinth area, maximum plinth area, maximum plinth area एक तरफ, ठीक है। ए बी सी डी, ठीक। चलिए पहला में हम क्या आपको याद है, डी वाला याद है, डी वाला सौ से ज़्यादा, ठीक। अदर वाला में याद है, अदर वाला में डी वाला में क्या था, दो सौ से ज़्यादा। नीचे वाला लिख लेते हैं तो क्या होता है कि डाटा ना आप एकदम करेक्ट लिख पाते हैं, और लास्ट आते आते तक आप मिला लेते हैं कि हाँ हाँ सही है सही है, ठीक है। पहला में हम क्या बोले थे, कोल माइंस के लिए दस से कम रहेगा तो उस कंडीशन में ए टाइप हो जाएगा, दस या दस से कम, दस या दस से कम रहेगा तो ए टाइप हो जाएगा। ग्यारह से पचास रहेगा तो बी टाइप हो जाएगा। इक्यावन से सौ रहेगा, आप देखो यहाँ पे तो सौ ही बचा है ना, तो इक्यावन से सौ रहेगा तो सी टाइप हो जाएगा। कोल वाला याद हो गया। अब आते हैं मेटल वाला पे या फिर अदर वाला पे, ठीक। अदर वाला में क्या हमने बताया था, तीस या तीस से कम रहेगा अदर टाइप का। अब यहाँ इकतीस से सौ लिखना है, पचास नहीं सौ, और यहाँ पे लिखना है एक सौ एक से दो सौ, एक सौ एक से दो सौ। अब देखो नीचे आते आते का आप कंफर्म हो गया कि चलो भैया ये तो हम सही लिखे, गलत नहीं है मेरा, सौ से ज़्यादा दो सौ से ज़्यादा गलत नहीं है मेरा। यहाँ तक आते आते आप फाइंड आउट कर लिए कि मेरा ये डाटा पूरा सही है। ये क्वेश्चन पूछेगा, एक, एक नंबर दो नंबर आ सकता है आपका। अब प्लिंथ एरिया में आपको कैसे याद रखना है, साढ़े सत्ताईस ए टाइप में, बी टाइप में होता है नब्बे मीटर स्क्वायर, सी टाइप में होता है एक सौ चालीस मीटर स्क्वायर और डी टाइप में होता है तीन सौ पच्चीस मीटर स्क्वायर, ठीक है। ये हो जाएगा आपका प्लिंथ एरिया। बार बार इसको प्रैक्टिस कीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और यही चीज़ आप भूलिएगा, है ना, यही आप भूलिएगा, बाकी आपको याद रहेगा अगर आप रिवीजन करते रहिएगा, यही डाटा आप भूलिएगा तो इसको प्रैक्टिस कीजिएगा। तो ऑफिशियली पर देख लेते हैं, officially the Mines Creche Rules 1966 समाप्त होता है। और I hope शुरू से लेकर के लास्ट तक हम पढ़ा है, एक एक चीज़ को बड़ा ही डीप में समझाया है। इतना मेहनत अगर हम किए हैं तो आप भी थोड़ा सा मेहनत कर लीजिए, इसको बार बार देख लीजिए, एक बार कम से कम देख लीजिए, है ना, तो इससे आपका अच्छे से हो जाएगा माइंस क्रैच रूल। और अभी कभी भी आपको क्रैच रूल में कोई समस्या नहीं होगा। क्रैच रूल को मत छोड़िए यार, एक घंटा मुश्किल से लगेगा आपको अच्छे से करने में, एक बार कर लोगे तो फिर आपका काम हो जाएगा, ठीक है। नहीं इसको मन कर रहा है देखने का वीडियो पूरा, तो हम जो नोट्स पीपीटी भेजेंगे, अभी पीडीएफ भेजेंगे, पीडीएफ को कम से कम पढ़ लोगे तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए Keep Watching, Keep Supporting, Till Then जय हिंद।